तो नमस्कार सारे वीवर्स से और जुड़ गए हैं इस लाइव मैच में चैपोक सूपर गीलीज वर्सिज बीए 11 तरिची का ये मुकाबला है अगर बात की जाए तो यहां पर दोनों टीमें जो है कहीं न कहीं न कहीं उमीद करने कि मधुरही पैंथर जो है अपने आने वाला दोनों मुकाबले वहार जाए तीन टीमें प्लेफाइ कर चुकी है प्लेफ के लिए लाइक कोवेई जो है और यहां पर चैपोक सूपर गिलीज बिल्कुल तलवार उनको पर लटकी वह अपना मैच भी जीतना है प्लस उमीद करना है कि दूसरी टीम अपना मुकाबला हार जाए अप सभी का स्वागत करेंगे अपने इस यूट्यूब चैनल पर ट्रिकेट लाइव लाइव हिंदी पर स्टार्ट हो गई है आप सो लोग जुड़ जाईएगा सबस्क्राइब करिएगा लाइक करिएगा इंज्वाइ करिएगा इस मुकाबले जो है चिपक सूपर खेल चुकी है और सुर्फ दो ही मुकाबले जीते वे नजर आई है चेपक सुपर गिलीज की टीम वहीं बीए 11 तरची की टीम जो है तो उने पांच मुकाबले जीया पांच मुकाबले यहां पर खेल चुकी है और पांचों मुकाबले हारते वे नजर आई है इस चुरेमेंट के अंदर अभी एक भी जीत जो है यहां पर बीए 11 तरची की चीम को मिली नहीं है तो क्या आज का मुकाल जीते हैं कि यह देखना होगा बीए 11 तरची चीम पिछले पांच मुकाबलें से हारत नजर आई है वह चैपक सुपर गिलीज भी अपने पिछले चार मुकाबलें जो ह हमसे एक मुकाल जीत लेती है तो मद्रोई पैंथर जो है वह कौलिफाय हो जाएगी और चैपक सुपर गिलीज वह टूरमेंट से बाहर हो जाएगी यहां पर इंडियन सीमें कंपनी ग्राउंड हमें खेला जाएगा यह मुकाबला दो मुकाबले है दिन का मुकाला चल रहा और कहीं नहीं यहां पर साथ बदिय तक शुरू होगा यहां पर चलिए चलते हैं अब मुकाबले की तरफ बढ़ते हैं आप सब की तरफ जी आप लाइक करें के सब्सक्राइब कर दीए चैनल को इंजॉय करिए इस मुकाबले को बात करते हैं मौसम का सूर्थिहाल क्या है ना दे सकते हैं इंडेरन स्यमिट कंपनी ग्राउड पर एक एक मुकाबला दिन का यह दूसरा मुकाबला है और यहां पर शूर्थी अहां पर और बात कि जाए हूं सब्सक्राइब करते हैं यहां पर यहां पर शाम के मुकाबले में एक अच्छा-कासा यहां पर चेज होते हैं असानी से और बलेबाजी के लिए काफी अच्छा सर्फेश लगा है फुरा बहुत गेंद बाजों को भी मतद्द मिलते नजर आई है मगर यहां पर सर्फेश है वह काफी बड़े नजर आ रहा है बलेबाजी थोड़ा चोटा क्राउंड है और काफी पर शौट जो है हमें देखने को मिलते हैं इस पिछ के उपर तो इंडियन सेमिंट कंपणी क्राउंड का यह है मैसर मौसम का सूर्थ यहां पर 35 दिशनलों साथ डिवी सलसेच चंपरेचर है बादल चाय हुए है मगर बात की जाए हमिडिटी च्छाइस परसंट है और बार चैंपियंज जो है रही है शेर के तब से सीजन के अंदर ट्रॉफी जो है लाइक कोवे किंग से मगर इस सीजन में शुरुवाती दो मुकार जीतने बार लगातार चार मुकाबले यहां पर हारे हैं और कोई बीजियां कोई भी टीम हो कहीने मुराल जो है वो डाउन होता है सत्यप्रकाश भाई दूसरे मुकाम में जुल चुक है पहले मुकाम में शशाइंग भाई आप सकता जुड़े हुए है अब चलते हैं ज़रा बात करते हैं कल्यान बुक को जॉइन कर लिजिए गा लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचा मैं पिन कर दिया है उस लिंक को क् प्लस पहले डिपोईट करने पर शरी बोनस डॉपर करने प्लस पहले ढेट किन मय ज्यान इस पते डियाय वह मकंच along को सिरे ज़िए अब और मिन्मकfMr.ya BA पर आपको 15 से 20 मिनट के अंदर आपके बैंक अकाउंट के अंदर मिल जाता है जी यहां पर आप सारे मुकाबले डे सकते हैं और त्रेट साते हैं दोनों चीमों, पर प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, फ्रॉट जाहिएगा, कल्यान बुक को जोईन कर लिजेगा स्कीन पर दिये हुए नंबर पर वर्ट सब मेसेज करिएगा या फिर लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में लेचा मैं पिन कर दिया है उस लिंक को क्लिक करके वर्ट सब मेसेज करके अपनी आइड ले लिजेगा ध्यान रखेगा आज ही 200 रुपर डिपोईट करने आपको 100 रुपर का फ्री बोनस मिल रहा है तो जाकर जॉइन करिएगा अब चलते हैं दोनों टीमें अगर देखा जाए तो त्रिची की टीम इस बार नई फ्रेंचाइजी के साथ उतरी है मगर किस्मत जो है त्रिची के कुछ खास रही नहीं है कुछ खास मुकाबले जो है और अपने सारे मुकाबले हा रहे हैं चहपकग सुपर गिलीज की टीम के बस नाम है प्लेयर है बड़े खिलाड़ी है मगर जी से कहीं न खहीं दूर रह रहे हैं यहाँ पर चह लगर लगातार चार मुकाबले जहार चुके है मगर अगर देखा जाए तो रीसेंट प्रफॉर्मेंस में जो पल रहा है वह भारी है चैपक सूपर गिलीश के पास एक अच्छी टीम है बैलंस टीम है और बलेबाजी है वह काफिए सवालों में रही है बलेबाजी कुछ कुछ खास की नहीं है और गेंदबाजी में भी वह बाबा इंदी जीत और जगदीशन कौशिक जैसे बलेबास है जो अच्छी बलेबाजी करते हैं प्लस गेंद बाजी भी काफी एच्छी तो मेरे साब से इस मुकाबले के अंदर भी ए तरिचे इलावन तो कोशिश करेगी कि चैपक सूपर गिलीज से जो हो काफी बहतर खेले मगर चैपक सूपर गिलीज पिछल सीजन की डिफैंडिंग चैंपेन है इस सीजन में चाहिए बेशक से प्रॉल्डम रही हो और चार मैच हारे ज़रूर हो मगर उसके बावजूद भी एक स्ट्रॉंग टीम नजर आती है चैपक सूपर गिलीज यहाँ पर तो रिसन प्रफ देख लीजेगा आप सब लोग अगर बात की जाए तो तुरिची की टीम पांच मुकाबले खेल चुकिए इंका विनिंग प्रसंटेज जीरो है क्योंकि अभी तक एक भी मुकाबला जीते नहीं है इस सीजन के अंदर और वहीं अगर बात की जाए एवरेश स्कोर 127 का है हा जीतन दरा हैं और जो चार मुकाबले हारे हैं वह इसी सीजन में लगतार चार मुकाबले हारे हैं मगर की बल्लेबाजी को देखेंगे जो एवरेश स्कोर 145 है हाईए स्कोर 17 है और लोए स्कोर 117 है यहाँ पर तो आप देख सकते हैं बल्लेबाजी में इतना बड़ा डिफ experience है और कहीं ने कहीं वीनिंग परसंटेज है वो इस सीजन के अंदर थोड़ सा डाउनफोल देखने हो मिला है चैपक सूपर गिलीज से मगर चैपक सूपर गिलीज के लिए यह बहुत सब्सक्राइब कर दीजेगा और जुड़ जाईएगा हमार साथ इस मुकाबले मुझता है कि आज एक अच्छा मुझे काफी कमी उमीद है कि बल्ले बाजी निराश करती है और गेंद बाजी भी कुछ खास नजर नहीं आती है इस टीम के अंदर तो क्या रखता है आपको आज भी आज भी यहां पर मुकाबला जो है वो कुछ उसी तरीके का रहेगा या फिर से हमें सब्सक्राइब कर दिए चैनल को और जुड़ जाईएगा हमार साथ इस मुकाबले में चलते हैं बात करते हैं यहाँ पर जॉइन करिएगा कल्यान बुक को और यहां पर अगर बात की जाए सब्सक्राइब करते हैं तो आपको यहां पर 100 रुपे का फ्री बोनस यहां यहां पर इंस्टेंटली मिल जाता है तो जाकर जॉइन करिएगा कल्यान बुक को लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचा मैं पिन कर दिया है उस लिंक को क्लिक करके वार्ट सब्सक्राइब करिएगा और लाइडी करेड करिएगा खेल इंसर्मिक करिये लाइचामे में पिन कर दिया है और काफे आचाई प्रॉफिल स्ट जोय टो यहाँ पर कहीं नहीं किने मुखाले के अंदर बात की जाए यहां पर आप करते हैं पिछ के ईक्छ? यह सामने हैं पर इंडियन सेमिट कमपनी ग्राउन की जो लगी की झाकूल है कम कर behind में 160 प्लस रन बने भी थे और चेज भी हुए और आध दिन के मुखाला में 200 रन मनते नहीं तो ओर आल देखा जाए तो बल्ले बाजी के लिए मुझे काफी अनकूल यह पिछ लगी है और इस ग्राउन के ओपर जो फॉस्ट इनिंग आवरेस स्कोर है 150 रन का है यहां पर और जादा बिके चटकात नजाते हैं बरसपत तेज गेंद बाजों को और यहां पर इस मिछ के ऊपर जातर मुकाबले जहां वह रंचेज करने वाली टीम जीते हैं तो वहीं कफ्तान की सोच यहीं रहेगी कि टॉस जीती है और चेज करिया शाम के मुकाबले में जिस तरीके से जहें वह गेंद बाजी की जाए दूसरी तीम कम से कम स्कॉर पर रोका जाए और टोटल को चेस किया जाए यहां पर तो समझ गये होंगे पिछ का सूर्थ यहां पर बलेबाजी के लिए काफ़ी अनुकूल है फस्टिनिंग आपर स्कॉर जहें वह वहीं अगर बात की जाए तो spinner गेंदबाज यहां पर ज्यादा वेकर चटकाते हैं और यहां पर जातर मुकाबले जो हैं वो रंचेस करने वाल टीम जीते हैं तो यहां से अगर बात की जाया तो टॉस जीत कर गेंदबाजी करना काफी बढ़िया रहेगा यहां पर तो यह पिछका सूर्थ यहां अगर जो भी टीम पहले बल्ले बाजी करने ऐüğंसरी नतिस बॉसरी बल्ले बाजी करने करते नजारक यहां वह सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आप समझ जाइएगा मिली जूली पिछ है अगर आपके बल्ले बाजी वह काफी अच्छी है तो आप कोशिश कर घृपर आप dal गेंदबाजी यहां कि सब्सक्राइब कास्टी तॉअअगर ऑब भचाएगी ओवराल भी च्छार मिली और हुआ सब्सक्राइब बातерм Bruce यहां पर यहां पर यहां पर दो मुकाबले यहां दो मुकाबले टाई भी हुए देखेंगे तो नीचे का स्कूर चार बार बनते नजर आया है तो और देखेंगे तो डेटीम पहले बले बाजी करेगी अगर यहां पर गैस करना, अगर आप इससे कम का स्कूर बनाएंगे तो आसान हो जाता है यहां पर चैनल को, यहां पर बात करेंगे पेश वर्सल – सब्सिं कि यहां पर 50% विक्ट्रेंगी 10 captures तेज गेंदबाज शटकाते नजराएं और वहीं ऑगर बात की जाए तो यहां पर 49 पर physiology श्ष्पित फूर यहां पर विकेट निकाल रहे हैं यहांपर विकेट nिकाल रहे हैं विकेट निकाल रहे हैं यहांगर थोड़ा मुख् 어ष वह Cry हो रहा है क्योंकि रन बनाना जो है वो काफी ज़्यादा आसान है इस पिछ के उपर यह पर तेज गेंद बाज चुके हैं वहीं अगर बात की जाए इस पर पच्पन विकेट इस पिनर गेंद बाज बना चुके हैं तो यहां पर अगर आप फैंटसी टीम बनाना है तो पेस व वर्सेज इस पिन में अगर देखा जाए तो दोनों बराबर हैं आप तो दो तेज गेंद बाज और दो स्पिनर गेंद बाज अपनी आप फैंटसी टीम में रसकते हैं तो यह यहां पर पेचका ब्योरा पेचका पूरा ब्योरा बैने आपको बता दिया है कि किस तरीके से यहां पर खेल जो है वो चल रहा है अब देखना लिबात रहेगी कि किस तरीके से मुकाबला चलता है बाकि लाइक करिएगा आप सो लोग सब्सक्राइब कर दीजे चैनल को और जुर जाईएगा हमार साथ इस मुकाबले में क्योंको मुकाबला मुझता है कि शायद आज ब बागी आप सो लोग कल्यान बुक के साथ जॉइन करते रही है यार लेंक डिक्स्ट्रप्शन में है लाइच में पिन कर दिया है उससे लिंग को क्लिक करके वार्ट सम मेसेज करिएगा अपनी आईडी जैओ वो ले लीजिएगा चाहिए हाँ पर क्रिकेट हो फुडवल और आईडी के उपर और यहां पर बात ध्यान रखिएगा मिनिम्म जो डिपोईट है वो सिर्फ 100 रुपर का है मिनिम्म विड्रॉल जो है वो सिर्फ 100 रुपर का है डिपोईट आप गूगल पर फोन पर पे टेम से बैंक ट्रांसफर से कर सतने हैं विड्रॉल आपको 15 से 20 में और आपके बैंक अकांट के दर मिल जाता है और आज ही जी हां ही आईडी करते हैं और दोसर रुपर का डिपोईट करते हैं तो आपको 100 रुपर पर वर्ष्ण मेसेज करके भी आप अपनी ID जा है वो ले सकते हैं तो जाईएगा खेलिएगा और जीतिया क्लाइन बुक के उपर लिंक है description में लाइचा में पिन कर दिया है उस लिंक को क्लिक करके वर्ष्ण मेसेज करेगा ID लीजिएगा खेलिएगा और जीतियेगा टोटली पहले हुए है आज यह जानना भी बहुत जरू है कि लोग आज किसके साथ रहना पसंद करेंगे जी यहां पर आपके सामने सब्सक्राइब कि चाहेंगे वह काफी बहतर तरीके से खेल रहे है मैं विडिनिक परचंटेज की बात कर रहा हूं चैपक सूपर गिली इसको काफी कि रहतर यहां पर खेल भी रही है इस मुकाबले को जीत्ते रदाइगे और 12% लोग अभी भरोसा कर रहे हैं यहां पर कही नहीं भीए 11th रिचीड के उपर तो क्या लगता है आपको जी क्या लगता है कि आज कुछ होगा पर यहां पर यह बताइए से चैपक सुपर गिली की चैपक सुपर गिली की चीम जो है मैच को जीतेगी हम आपनी टीम को जीते नदर आएंगे यह बात हो कि बाकि आफ स्ट्रीम को लायक करिएगा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजगा और जुर जाहिएगा हमार साथ इस मुकाबले में बात करेंगे तो यार बले बाजी मुझे समझ में नहीं आ रह रहे है और वियांगा ज्छा से विल्कुल ही आट सा नहीं यहां आख नबे तो बंढ़ेगा वांगा राजू इस टीम के अंदर है डैनियल सुनदर फर्रेरियो इस्टीम केंदर है और फ्रांसिज रॉकिंस इस्टीम केंदर है केम अब भार्तिस इन्दर है अंतोरियोद दास के ए तो चलीए बात करतें यहां पर वी एम अन्टियकी तीम आज किस तरीखे से यहां से मुकाबला जュह है खेलते निज़र आएगी किस चलते निज़र आ Гिर्ण बात करेंगे अब दोनों hungry जियां दोनों chests लें कैसे भैतन हैं ब्येल एंटल्सान की तरह बढ़ेंगे पिछला मुकाबला मुधुरहई पैंतर से साथ विगिट से हार गए थे यहाँ पर बल्ले बाजी में बीए 11 तर्ची की टीम से अगर बात की जाए तो रन्स भाफी अंतक बनाते वे नदने जाये हैं ओए इस मुकाबले के अंदर हमार साथ इस मुकाबले में यहाँ पर बात हो रही है प्लेंग 11 की बात हो रही है यहाँ पर कि इस तरीके की प्लेंग 11 जो है वो देखने हो मिलेगी बाकी तो गंगा शिर्दर राजू जो है वो काफी बहतर तरीके से खेलते हैं और काफी बहतर तरीके से रन मनाते हैं अपन तो यहां पर चलिए यहां पर फुर से चेक करता माइक चल रहा है कि नहीं वागा तीम की तरह बढ़ता हूं तीम की तरह बढ़ाएं गंगा शिर्धर राजु जी यहां गंगा शिर्धर राजु पांच मैचों में 132 में चुक हैं स्ट्राइट जैसे एक तो दसका है पाशनांए पांशु निकयां करें मगरी बले बाजी पर भरॉसर हैं गंगा शिर्धर राजुख तो ठीम में रख़ेजेकं आहां पर एक और बल्बाजué सरान्टी सरान्टी जो है यहांपर जब कई पर बलेबास जो है वह खेल रही था टीम के अंदर और talentिट खेला रही है युवा खेला रही है और पहला इक मुकाबला खेला था intent काफी अच्छा लगा था कि बल्लазд गुमा रहे थे रन बनाने के लिए जा रहे थे पहले मुकाबले के अंदर 9 गेंदों में सिर्फ 5 रन बनाये थे यहाँ पर सरान ची ने तो मेरे को लगता है कि शरान टी जो है वो काफी बहतर खेल जो है वो दिखा सकते हैं यहाँ पर अब देखना होगा किस तरीके से यह खेल चलता है बाकी लाइक करियेगा आप सब्सकाइब कर दिये चानल को यहाँ पर जूरते रही है हमार साथ मगर सरान ची जो है वो यूबा खिलाड़ी है पहली बार खेल रहे हैं कि गंगा शिर्दर राजु को रख लिजए सब्सक्राइब कर देखा जाए तो सत्रा गेंदों में सोला रन बनाते पहली बाइच में दूसरे मैच में एक गेंद पर एक तीसरे मैच में 19 गेंद में और फ्रांसिस रॉकिन्स टीम के अंदर खेलते हैं कुछ खास नजर नहीं आई तो आप नमबर चार के तरह बढ़ते हैं यहां पर नंबर चार पर बल्लेबाजी करते हैं के मनी भारती के मुझे मुझे लगा कि हाँ बल्लेबाज ऐसा है कि उससे पहले बी 33 में चारी सब्नाये थे अगर देखा जाए ओवर और पांच मैचों के अंदर 90 न मनाये के मनी भार कुछ लगाए बड़े-बड़े शौट यहां पर लगाते वे नजर आए थे के मनी भारती तो मेरे इस आप से तो एदर रख सकते हैं बल्ले बाजी अच्छी कर रहे हैं तो गंगा शेजर राजियों के साथ आप यहां पर के मनी भारती को टीम रहें पांच में जोंगे मुकाबले में दमदार बल्लेबाजी करते नजर आये थी यहां पर के मनी भारती यहां से अगली तरफ बड़े यहां पर तो अगले खिलाडी यहां पर है Francis Rockins Francis Rockins की बाद मैंने कर ली है उसके परशके बाद आते हैं नमबर पांच में Darryl सुंदर फ्रारियो Darryl सुंदर फ्रारियो की बलेबाजी वो उस टुनमेंट में काफ़े अच्छी नज़र आई है पांच मैचों में 97 रन पांच मैचों में 97 रन बनाते हैं दर आए और यहां पर पांचों मुकाबले में 23 गेंद बाजी की दो मुकाबले में गेंद बाजी भी करी है दो मैचों में सब दो ही विकेट मिले हैं इनको एकॉनमी जिए हो 6 शह शाथ की रही है तो मेरे इसाब से यहां पर डैरील सुंदर फरारियों को आपने टीम के अंदर रह सते हैं यहां पर आते हैं जफ़र जमाल जाफर जमाल का में को सिस्टम समझ में नहीं आता है एक बार आपने ताबर तोड़ बलेबाजी करी ठीक अच्छा लगा भाई लोगों मज़ा आया बलेबाजी नोने काफी अच्छी करी ताबर तोड़ खेला मगर अब हर बार जियां हर बार आते ही बड़ा प्रहार करना चा लगता है नreu आखर को और स्कोर को आगे प्ढ़ाना चाहते हैं icy एक लगज वह लोग ड़ी टो फ़ेसा पर इख़ी मर लात वस्तिंदसनी कर देखेंगा तीन dich कर दीजेगा चैनल को और जुड़ जाएगा हमारसाद इस मुकाबले में बाकि जफर जमाल एक आकरमक बल्लेबाज़ वह इस तरहीं की कोशिचission करते हैं कि क्या आकर हाइटिटिंग बल्लेबाजी करने टीम का स्कोर जहें वह आगे कि जाहेँ वो हो कर नहीं पा सबस्क्तों के अंदर लाएं एंटोनियो दास वर्वास पर टीम के इंदर खेल रहे हैं मगर इन से बढ़ी अगर मैं कहों और तो आरराज कुमार जीजिया और राज कुमार जो हैं वो काफी बहतर और राउंडर लगे हैं विकेट चाहिए बेशसें को नहीं मिला है मगर बल्ले से रन बनाते नज़र आए अगर देखा जाए तो यहां पर आर राजकुमार ने टुटल जो है पांच मुकाबले खेले हैं च्यासी रन बनाए हैं अगर बात किया स्ट्राइक रेक रहा है और पिसले कुछ मुकाबले जब बीए 11 तरिची की ठीम फसी है तो यहां पर एंटोनियो दास जहें वो काफी बहतर बनाते नज़र आए हैं इस पिछ के उपर तो मेरे इसाब से तो भाई यहां पर आर पर तो यहां पर कहीं ने कहीं जो है तो देख लीजेगा गंगा शीर्दर राज्व और शार पर पांच पर डैरे सुंदर फ्रालियो नंबर चेप जफर जमाल और नंबर साथ पे आर राजकुमार जो हैं वो खेलते जाए इसमें एक नाम और जोड़ूंगा एंटोनियो द पर बल्लेबाज है इनकी बल्लेबाजी पर पांच मुकाबलों में सिर्फ उननचास रन बनाते में नजर आए हैं यहां पर एंटोनियो दास ज्यादा बड़ी पारी को है नहीं पहले में शूनने पर आउट हुए दूसरे बार रन तीसरे मुकाबलों नौन चौत्य पर आपनी आईडी जो है वो ले लीजेगा यहां पर और आज ही जिए आज ही आईडी लेते हैं और 200 रुपे जिए 200 रुपे अगर डिपोजिट करते हैं तो यहां पर आपको 100 रुपे की फ्री बैट जो है वो मिल जाती है कल्यान बुक की तरह से तो फटर जॉइन कर लीजेगा कल्यान बुक को लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाच्चा में पिन कर दिया है उस लिंग को किलिक करके वर्च स 200 रुपे का फ्री बोनस मिलता है यहां पर अगर बात की जाए तो विड्रॉल आप अपने बैंक अकॉन के अंदर 15 मिट के अंदर आपको मिल जाता है और अगर यहां पर जो है टोटली एक्शेंज लॉस्टर बुक कर सकते हैं त्रेड कर सकते हैं दो चीम पर प्रॉफिट और खेल सकते हैं जीट सकते हैं यहां पर चलते हैं तरह मुकाबले के तरफ और यहां पर जुडियेगा कर नाइट में कौन सी विड्य जीटा नहीं जीता है वो बठाईए रुखो भाइव इनकी राम भरोसे ही चलरा है यहां पर जीत तीन तीन मुकाबले चार में से टीन मुकाबले खेलें तीन चटकाएं यहाँ पर चार मुकाबलों में से और देखा जाए तो पहले मुकाबले के अंदर जी आ पंदर हम देकर एक विकेट दूसरे मुकाबलों में शूने विकेट मिले तीसरे मुकाबले में एक विकेट यहाँ पर मिलते हैं नजरा है तो चार में से सिर्फ तीन विकेट चटका हैं मगर economy जो है वो काफी बढ़ी है 6-7 का ऐसे तेस गेंदबाज आप तीन अटराजन को अपने टीम के अंदर स्वत्तिया है शायद आज भी एक दो विकेट जो है वो चटका आते हो नज़र आए आप अगले गेंदबाज है आर सलिम बर्सन आर सलिम बर्सन भी एक अच्छे गे ऑप पहले मुकाबले में सुरह रंडेकर एक दूसरे मुकाबले में शुरह रंडेकर एक टीसरे मुकाबले 1-3 मागर इस यहां पर मधुए 50 से खिलाव कोई भी कित नहीं मिला तो यहां पर ठीन अटराजन और आर सलिम्रसन जो परफॉर्मेंस है वो दोनों किसी एक को सत्या फिर दोनों को आप अपने लाइब करते हैं अगले बाद कीजा जबर्दस्त गेंदवाजी करी इन्होंने तीन मैचों के अंतर यह चार विकेट चटका चुके हैं के इशुरन और पहले मुकाबले मेट देकर कोई नहीं तीसरे मुकाबले में चौबिस रन देकर दो विकर चटका हैं यह भी राइट आम मीडिया फॉस्टर गेंद बाद जी यहां पर कहीं न कहीं अगर देखा जाए तो आर्सलिम बर्सन से और एकॉनिमी जो थोड़ी जादा है मगर साथ अशनों तीन छे की कॉनिमी और तीन मैचों में चार विकेट जो हैं वो चटका चुके हैं के इश्वरन और टीन पील का एक्स्पीजिंस भी है 2022 के अंदर भी छे मुकाबलों के अंदर नौ विकेट चटका है दो मुकाबलों के अंदर यह तीन विकेट चटका चुके हैं पहले मुकाबले में 24 कोई विकेट ने चटका राइट आम ऑब्रेक गेंद्वास हैं तो जी गोड़सन को रसते हैं अगर यहां पर के शुरन और रखना काफी बढ़िया रहे हैं तो यह बात हो गई यहां प यहां पर टीन अच्राजन इस्टीम के अंदर हैं यहां पर शुर्ण यह देखना होगा कि किस तरीके से खेलेंगे वागर शुर्ण की बबाद कर लेते हैं तरीके के खिलाड़ी है क्या प्रदेशन एक शुर्ण का शुर्ण नहीं दीजिए पिसल मुकाबलों खेले भी नह पर शुर्ण बेद्ट यहां पर शुर्ण बाद करेंगे अब दूसरी टीम की चैपक सूपर गिलीज की मगर उससे पहले लाइक करिए का आप सो लोग सब्सक्राइब कर दीजे चैनल को और जोड़ जाएगा जीएगा हम आरसाथ इस मुकाबले में मुकाबला काफी बढ़ और उसके लिए यहां पर काफी बढ़िया खेल दिखाना होगा आप टॉसरे मुकाबले के अंदर चौस जो है यहां पर लेट होते हुए नदर आता है आप आप सब लोग के साथ जॉइन करते रही है यार लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचा मैंने पिन कर दिया है उस डिपोजिट है वह सर्फ सो अरपे का दिपोजिट है आप गूगल पर फोन पर फेटियम से बैंक ट्रांसफर से रहा सते है विडरोल आपको 2525 अंदर आपके बैंक अकॉन के अंदर मिल जाता है और प्लस यहां पर आज ही याइडी लेते हैं और प्लस दो स्रॉइट करते ह तो आपको 100 रपे का फ्री बोनस मिलता है प्लस पहले डिपोईट करने आपको 20% का बोनस मिलता है तो दो दो बोनस आपको मिल रहे हैं कल्यान बुक की तरफ से तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइव चर्मन पिन कर दिया है उस लिंक को क्लिक करके वाटसम मेसेज करिएग सारे मुकाबले जो हैं वह आप लाइदे सकते हैं जाए क्रिकेट हो फुटबॉल हो टैनिस हो क्रिकेट हो फुटबॉल हो टैनिस हो कोई भी मुकाबला हो आप सब लोग यहां पर जुड सकते हैं जुड सकते हैं खे देख सकते हैं सारे मुकाबले लाइदे सकते हैं टोटल हार का ही मुँ देखना पड़ेगा या फिर आज जो है वो चार मैचों के बाद एक जीत जो है वो देखने को मिलेगी यहांपर चलिए अब देखते हैं किस तरीके से बढ़ेगा यह खेल, किस तरीके से चलेगा यह खेल बाकि अब चलते हैं जराए बात करते हैं चैपक सुपर गिलीज अपनी हार को जो हार हुई है उन से थोड़ा बच कर रहीगी कि हार जो हो रही है उसमें जो है योगदान जो है वो काफी अथक चैपक सुपर गिलीज के बल्ले बाजो के रही है काफी लाइटली जो है मुकाबला खेलते नजर आए है एक मौका था खुद भाखुद कौलिफार करने का में अगर आप दूसरे के हाथ में छोड़ दिया यहां कि बात करते हैं चैपक सुपर गिलीज की जो ओपनिंग जोड़ी है वह यहां पर नरायन जगदीशन और शंतोशिव के साथ ओपन करा था यहां पर कहीने कहीं आज है यहां पर नरायन जगदीशन ने इंपक्ट प्लेयर दूसरे मुकाबले में अगर देखा जाए तो दो गेंदों में एक रहना और तीसरे मुकाबले में 32 गेंदों में 28 नमनात नजराय थे काफी धीन करती कि बल्लेबाजी है तीन मैचों में 43 रहने स्ट्राइक रेट जो है वह 94 का है एवरेज है वह यहां पर 15 का है तो यहां पर रहने दीजिए बल्लेबाजी जहें व कुछ खास है नहीं वह काफी जो बल्ले बाजी जहां हो देखने को मिली है कहीं न कहीं यहां पर चंतोस शीव से और अगली बल्ले बास लिए papa और रह न जंगप disagगी शन एकंटीशन औरह बाराध ब्ले लाइन आ político को यह 1975 को यहां पर 9-13 तीसरे मैच में पांच के दम चारन चौते मैच में चाथे मैच में पांच में मैच में पिछले मुकाबले में प्रिफल रहे हैं आप नायन जगदीशन कफ्तान हो चाहिए जब बल्लेबाज हो बगर यह है कि छी मैच में 149 स्ट्राइक रेट 116 का है और नायन ज जोड़ते नज़र आएंगे यहां पर 20-25 अब देखते हैं आज किस तरीके से मुकाबला जो है वह चलता नज़राएंगे यहां पर यहां पर आगे बढ़ते हैं यहां पर आग sujet यह मुकाबले में आगे बढ़ते हैं जोड़ आगे खिलाली के तरब बात करते हैं तो आगले खिलाली नंबर तीन पर आते हैं बाबा पर जित अगर देखा जाए तो बल्लेबाजी इस टूनमेंट के अंदर उन्हें जबरदस्त करी है छे मुकाबलों में 273 रन बना चुके हैं और बल्लेबाजी जो है वो काफे ची रही है यहा पर 19 गेंदों 29 गेंदों 29 गेंदों आँन पर श्याली से नावाद नाबा तैइसंगेंदों बार रररण दस सालीस गेंदों को आप टीम के अंदर रख लीजेगा यह पर काफी रच्पो पोग सुपर गीली कि तरफ से नमबर चार पिशल मुकाबले में तो तुनमेंट ठंडा रहा है इनका भी छे मुकाबलों में तो यहां पर आप देखेंगे तो कोई बड़ी पारी जो है खेलते नजर नहीं आए यहां पर आर संजी आदब आर संजी आदों की बात कीजा दो मुकाबले में गेंदबाजी भी करी है यहां पर आर संजी आदब उस तरीके का फॉर्म देखने नहीं मिला अगले यहां बल्यबाजी नमबर पांच बल्यबाजी करते हैं पी राजन पॉल पी राजन पॉल तो भीयापूल टॉर्मेंट में अगर देखा जाए शुर्वाती कुछ मुकाबले में रन आये थे अठासी रन बनाये पच्चिस रन बनाये उसके बाइद अगर देखेंगे तो चार मैचों में डबल डिजिट का भी स्कोर बना नहीं मना पाया यहां पर कहीं नहीं यहां पर परदोष राजन पॉल का तो मेरे इसाब से परद जहां बाइस का है और साथ मैचों में सिरफ दो विकेट जिया साथ मैचों में गेंद बाजी करिया दोविके चटका है economy जह वो तीन दिसलों तीन-तीन की है पर दोष यहां पर पर दोश राजन पॉल की मगर बलेबाजी में कोई रोगदान नहीं है राटोंडर टीम के कर बात की जाए तो यार इनका बल्ला भी शांत रहा है पांच मुकाबलों में सिर्फ पच्पन रण मनाएं स्ट्राइक रेट जह 114 के स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी जह वो करते नजर आएं मगर एवरेज वो 28 का है उशाशी देव का गेन्द बाजी में अगर देखे घेनद बाजी करते नहीं ये उशाशी देव की बल्लेबाजी भी उतने खास है नहीं नंबर शे पर आते हैं बल्लेबाजी ज़धे कुछ अच्छी कीरिनिंग को इंको भी रहने दीजीये नमबर साथ पे जी हैं नमबर साथ पे पिछल मुकाबले में आये थे बल्लेबाजी करने के लिए हरीश कुमार शे मैचों में 84 रिन मनाये है इस ट्राइट जह 119 का है एवरेज जह 17 का है क्या लगता है आपको कि आज इस मुकाबले में है यहां कुछ करेंगे हरीश कुमार मगर हरीश कुमार के लिए बात की जा है तो हरीश कुमार गेंदबाजी भी करते हैं छे मुकाबलों के अंदर गेंदबाजी भी करी है चार विकिट जह हैं वो चटकाए हैं यहां पर हरीश कुमार को विकिट्स है वो मिलते नजर नहीं आई एकॉनिमी भी 8.008 के तो भी है यहां पर हरीश कुमार को भी रहने दीजिए कि ना बल्ले से रहन है ना गेंद बाजी में वो दम देखना मी लगा तो यह है टॉप ओडर यहां पर और और कहीं नहीं आप यह टॉप ओडर जो है वो है यहां पर इस मुकाबले में चपक सूप में लाइव चैट के अंदर मैंने पिन कर दिया है उस लिंगों किलिक करिएगा और आईडी करिएगा और आज ही आज ही मान लीजी आप आईडी लेते हैं दोस्तों रुपे करते तो आपको 100 रुपे का फ्री बोनस फ्री बोनस जहें वह आपको मिलेगा यहां पर और तो फट सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहां पर आप सारे मुकाबले जो है वह लाइव देशतने हैं लाइव देशतने हैं लाइव देशतने हैं यह खेलिए और जीदे कल्यान बुक पर लिंक है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा चलिए चलते हैं जरा गेंद बाजी की तरफ जी यहां गेंद बाजी की तरफ बढ़ेंगे चापक सूपर गिलीस की गेंद बाजी जो है वो किस तरीके से रहती है तो गेंद बाजी करम में सब्सक्राइब नाम आता है राम लिंगम रोहित का राम लिंगम रोहित जहां वो ठीक्षा गेंद बाजी करिए चैपक सूपर गिलीस की तरफ से इस तुनमेंट के अंदर छे मुकाबले में सिर्फ तीन विकेट चटकाएं एकॉनिमी जह वह नौद शूनल राम लिंगम रोहित को रहनी दीजे और अगर देखा जाये तो राइटाम मीडियम फास्टर गेंद बाज हैं मगर विकेट्स जहां वह मिले नहीं है राम लिंगम रोहित को यहां पर चलते हैं जड़ा अगले गेंद बास की तरफ बढ़ेंगे यहां पर उससे पहले चैनल अगले गेंद बास यहां पर है राहिल शाह ने चैपाउक्स उपर गीली के तरफ से और छे मुकाबलों में आथ विकेट चटका चुके है राहिल शाह राहिल शाह जो है यहां पर एकॉनिमी जो है वह छे देशनलों छे आठ की रही है लेफ्ट अर्थाम ओर्थ्रोस्पिनर गेंदबास है और मेरे इसाब से आप राहिल शाह को आज इस पर गेंदबास टीम में रख लीजेगा छे मैचों में आठ विकेट जी देखा जाए तो ओवराल गेंदबास जो है वो ठीटा की है एकॉनिमी भी छे देशनलों छे आठ के तो राहिल शाह को आज आप अपने फैंटेसी टीम के अंदर जो है वो रख लीजेगा यहां पर अगले यहां पर गेंदबास है एम सलिम बरसन जी हां एम सलिम बरसन भी इस टीम के एक और गेंदबास हैं लेक्टाम जी हाँ यहां पर अट्रस्पिन गेंदबास ही करते हैं अ सलिम बरसन और सलिम बरसन को भी देखेंगे तो यार इनकी भी गेंदबाजी ठीक्छा की रही है 5 मैचों में 6 मैचों में पाँच विकेट चटकाते हैं नजरा आए थे इस चुनमेंट के अंदर जी है पांच मैचे में सिर्फ यहां पर छे पछे वैच वैच वैचे हैं और पिछल तीन मैचों के अंदर चार विकेट चटका चुके हैं तो यहाँ पर जो है M Slim Burson R Slim Burson नहीं है M Slim Burson है इनको आप रख सकते हैं यहाँ पर इनको रख सकते हैं आप टीम के अंदर बाकी और गेंद बाजी के तरफ बढ़ेंगे यहाँ पर B Rocky जी हा आप लगता है पांच मैंचों में तीन विकेट चटका हैं इन्होंने भी और गेंद बाजी में राइटाम मीड़ फास्टर गेंद बाजी करते हैं जी हाँ मेरे साथ से तो भाईया गेंद बाजी के लिए यहाँ पर जाद तो और राउंडर पर इस तरीके से जानना बहुत जरूरी है कि किस तरीके से रहेगा यह मुकाबला बागे लाइक कर दीजेगा आप सब्सक्राइब कर दीजे चैनल को और जुड़ते कि यहां पर खतम नहीं हुआ है और दूसरे मुकाबले में जियां दूसरा मुकाबला जो है अभी चालू नहीं हुआ है इसके बाज है यहां पर जो है मुकार शुरू होता तो चतीश मधन कुमार या फिर आमसरिम बर्सन और विजू अरूल हो सकते हैं आज खेलते हैं नजराएं इस मुकाबले के अंदर अभी टॉस नहीं हुआ यहां पर जियां इस पिच के ऊपर दिन के मुकालूम भी आपने देखे कि रन बंते नजराएं यहां पर जो फरस्टिनिंग इवरेश स्कूर जी आंठ शने है रही है उपट यहां देटीश के वारे चलते हैं बताते हैं आपको पिच रिपोर्ट तो चलिए हैं बताते है पिच को आप देख लीजएगLAUन के लिए घाफी अनुखूल रह्या जी है अनुखूल रही है बले बाजी के लिए कहली पारी मनतर जाते हैब। देखें पिछले कुछ मुकाबलों से यहां पर अच्छे खासे रंस जहां वह बने हैं पिछले रकल का मुकाल देखें शाम का वहां भी डेड़ सो रन बने वह चेज हुए तो अरुम यहां पर आप समझ सकते हैं कि बल्लेबाजी के लिए काफी अनुकूल यह पिछ है इस पि ग्राउंड के स्ट्रेट्स के तोन नजके डाला यहां आप 58 मुकाबले खेले गये हैं अहां ऑर दूसर जो यहां पर घो वो टीम यहाँ पर 52% मुकाबले जीते नजर आई है तो मेरे इस साब से तो भाई देखिए मेरे साब से बल्लेबाजी के मुझा निकूल यह पिछ लगी है यहाँ पर जो फर्स्ट इनिंग एवरेस स्कोर है वो काफी बहतार 150 का यहाँ पर इस पिछ के उपर 190 का है तो यहाँ पर इस पिछ के उपर बनाते में नजर आएगी और यहाँ पर बीए लाउन तरिची की टीम के बल्लेबाजी जह है वो थोड़ा सो मुझे डाउटफुल रहती है वो बल्लेबाजी करना है साथ 13-135 रन का आकड़ जो है वो शायद छूते में नजर आए इस पिछ के उपर यहाँ पर ग्राउन का डाटा है मगर ग्राउन का डाटे साथ पेस वरसे स्पिन को भी समझ लीजेगा आप सो लोग यह पेस वरसे स्पिन का डाटा जी हाँ 51% विक्टेज हैं वो यहाँ पर चटकाई है तेज गेंदबाजों ने और उनने चास परसेंट विक्टेज हैं वो यहाँ पर चटकाते नजर आए तो यार मुझे बल्ले बाजी के लिए काफी अनकूल पिछ लगी है गेंदबाजों के थोड़ सब मुश्किल है मगर यहाँ पर स्पिनर गेंदबाज चाहे तेज गेंदबाजों दोनों को यह पिछ जहा है वो बराबर मदद करते हैं नजर आती है तो मेरे इस आपसे तो आगरा फैंटेसी टीम बनाए तो दो स्पिनर गेंदबाज दो थेज गेंदबाज एक और राउंडर जो है वो रख सकते हैं यहाँ पर अब देखते हैं क्या रहेगा इस मुकाबल कौन से इंपेक्ट आसकते हैं तो यहाँ पर डैरेल सुंदर फरारी और राज कुमार और ठीनट राजन में एक नाम और जोड़ूँगा गंगा शिर्दर राजू हो सकता है गंगा शिर्दर राजू भी एक अच्छी बल्लेबाजी जह हो करतना दरा है आज के इस मुकाबल और तीसरे खराजी देखिए हो सकता है कि यहाँ पर आज संजी आधा हो या फिर राहिल शाय भी अच्छी गंदबाजी करना है वो भी यहाँ पर इस मुकाबले में बेक्ट डाल सकते हैं और एक अच्छी खासी यहाँ पर गंदबाजी वो कर सकते हैं बाकि आप सुरोग ल सुर्फ सौरपे का है यहां पर और पहले डिपोईट करने पर आपको हेंड़ेट वाप बीस परशन का बोनस मिलता है मालेजी आप यहां पर हजार पर डिपोजिट दोसौरपे का बोनस मिलेगा मगर अभी जो छोटा खेलते हैं उनके लिए फिर आफर चल रहा है मालेजिए आप ही स्कीन पर दिये वे नंबर पर या फिर लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है उस लिंग को क्लिक करके वाट्सप मैसीज जह हो करेंगे और दोसौरपे का डिपोजिट जह हो आप करेंगे तो आपको सौरपे का फ्री बोनस जह है कल्यान बुक की तरह से मिल रहा है तो लाइव चैट के अंदर मैंने पिन कर दिया है उस लिंक को क्लिक करके वाट्सप मैसेज करिएगा खेलिएगा और जीतिएगा और इंचॉय करिएगा मुकाबले को मेरे साब से मुकाबला जह है वो काफी बढ़िया रहने के उमीद रहेगी यहाँ पर बतादे आपको अभी मुकाबला इसी ग्राउंड के उपर था और पहला मुकाबला भी खतम हुआ है उसके बाद 15 से 20 मिनिट का समय लगता है यहाँ पर टॉस को होने में भी समय है शाद हो सकता है थोड़ी देर में यहाँ पर टॉस जह है वो यहाँ पर देखने हो मिल जाए हमें लाइक करिएग आप सोलो सब्सक्राइब कर दीजे चैनल को और चुरते रहिए हमार साथ लाइव हिंदी के साथ अभी टॉस होने में थोड़ा सा विलंब है डिले है क्योंकि पहला मुकाबला खतम हुआ है से 645 पे टॉस होना था 645 पे यहाँ पर इस मुकाबले में टॉस होना था और अभ मुकाबले के तरफ अगर बात की जाए तो टॉस अभी नहीं हुआ है इस मुकाबले में पहला मुकाबला डिले था लेट खतम हुआ था और उसके बाद दुबारा से अगर मुकाबला शुरू होता है तो उसके बीच में 15-20 मिनिट का ब्रेक जो हो लिया जाता है और कहीं न मुकाबले में टॉस नहीं हुआ जैसे टॉस होता है तुरूंत मैं आपको अपडेट करता हूँ यहां पर कि कौन से जीम जो है वो टॉस को जीत कर क्या कर रही है आप लाइक करिए का आप सो लोग सब्सक्राइब करिए चानल को मगर यहां पर अभी इस मुकाबले में टॉ ह aurait us बिल्कुल भी नहीं हुआ यहां ठाउस कहीं कि लिए स्रेमनी होती है फिर यह वह मैंच के लिए दोग दीले होता है आसिभाइब बारिश है क्या बारिश नहीं है अ कि पहला मुकाबला इसी पिछ 90 अभी खतम हुआ है और दूसरा चालू करना है थोड़ा सा समय का फिछ रहुत फिक हो ब्रस एक तो diff देखने को मिल जाए 15 मिनिट बचे हैं भी समय बचा है वगर यहाँ पर वही नियूज एक पहला बुकाला जब लेट व्रुर्स के समय समय लगता ज़रूर है जी आमें समय लगता जरूरा itself और देखते क्ली करेंग यहाँ विंख लेख यहां पर लाइक अपर करते हैं जोaggioड़े है यहां पर टोस को ले के जिना टोस को लेके धोल के थोड़ा सानेश जो है वह लग सकता है यहां पर और मेरे उसाथ हे मैश सोच हड़ोगा मगर आप वन्तरची की टीम की बल्लेबाजी मुझे वह थोड़ सा समझ के मेरे परे हैं देखते हैं भी कितनी देर में कराएंगे टॉस अभी बिल्कुल क्या सोच रहे हैं अग बार कि टॉस कराने के बाद जो है कि कब तक ही टॉस हो जाएगा देखते हैं भी लाइक करिए आप सब्सक देखते हैं यहां पर जी यहां यहां पर अभी तक अभी तक भी टॉस नहीं हुआ लिग में हैं कि यहां पर तो टॉस भार तक नहीं हुआ भाई आपका चनल सब्सक्राइब किया धन्यवाद भाई मानस वनस डिजिटल भाई डिजिट भाई तो गया भाई भी यह तो भी कोई टॉपडेट नहीं जहां मैं देखता हूं तो लाइब दिखने कोशिच कर रहा हूं फिलाइब दिखा देट लाइब भी सूर्थिहालों किया अब कि तक टॉस रेघर क्राक नहीं रहे तक us both game there ऐसे देखते हैं किस तरीके से चलेगा यह एक पाई चीन का खेल्ण का खेल बने का कोई उमीद भी लडग नहीं रही है इसाज़ाब से यह ک्या खेल बना रहे हैं टॉस कब होगा भाई राकेश भाई कुछ नहीं बता टीन पील राम भरो से राम भरो से चल रही है इनको पहला मुकाबला खतम हुआ अभी सबसाथ फिर मैच स्टार्ट कर देंगे तो यह चलिए आप आगई न्यूस आगई है न्यूस आज चुकी है बीए इलावन त्रिच्ची की टीम ने टॉस को जीत लिया है पहले गेंद बाजी करने का निना लिया है यह क्या कर दिया है इस पिछ पे चैपक सूपर गिलीज को कहा है कि भाई आप पहले बले बाजी जो है वो चैपक सूपर गिलीज की टीम करेगी और गेंद बाजी जो है वो यहाँ कर रहे हैं जी हां कर रहे हैं आप चेपक सूपर गिलीज की तरफ से यहां पर क्या लगता है आपको क्या लगता है आपको इस मैच में कुछ कम Malcolm खेल जो है वो देखने को मिल सकता है कि चलिया टास हो चुका है इस मुकाबले में बी-ए 11 की टीम कर रही है और बले बाजी कर रही है यहां पर चैपोक सूपर गीलीज की टीम जी हां चैपोक सूपर गीलीज की टीम ने पहले गेंद बाजी करने का जो है अनिन ने वो ले लिया है तो क्या लगता है आपको कि यहां से चैपोक सूपर गीलीज की टीम एक बड़ा स्कूर बनाएगी या फिर बी ए इलावन तरिची की टीम इनको कम से कम स्कूर पे यहां पर क्या रोक पाएगी यह देखना होगा लाइक करिएगा आप सो लोग सब्सक्राइब कर दिये चैनल को जुडते रही है हमार साथ इस मकाबले में बी ए इलावन तरिची की टीम ने टॉस को जीत लिया है और पहले गेंद बाजी करने ने लिया है तो निउज आ चुकी है यहां पर टॉस की निउज आ चुकी है चलिए काफी लोग वेट कर रहे थे यहां पर की टॉस के बारे में मैंने आपको बता दिया है कि टॉस हो चुका है इस मुकाले में शीपो भाई कैसे हैं बड़ी देर आए दुरुसता है मगर कईने कई टॉस जह वह करवा दिया है इस पिछ के उपर जी आपको यहां पर यहां पर जीत लिया है वह लाउन तरिशी की टीम ने टॉस जीत कर पहल गेंद बाजी करने का निंड़े लिया है यहां पर और चपक सुपर गिलीस की टीम जो है वो पहले बले बाजी करेगी और बीए 11 तरिची की टीम करेगी गेंद बाजी इस मुकाबले में 25 मुकाबला है टी एन पील 2023 का तो अब चल देंगे जराए बात करेंगे प्लेइंग 11 क स्टीम के अंदर बता बात की जाए तो बाबा परजित स्टीम के अंदर है एस हरीश कुमार जो है वो स्टीम के अंदर है बात की जाए तो यहां पर मतन कुमार भी स्टीम के अंदर है राहिल शाह स्टीम के अंदर है यहां बात की जाए तो संजे यादव स्टीम के अंदर ह शंतोश शिव जह स्टीम के अंदर है एम सिलिम बरसन भी स्टीम के अंदर है टी लोकेश राज स्टीम के अंदर है और बात की जाए तो जितंदर कुमार भी स्टीम के अंदर है और बात की जाए तो यहाँ पर एक और ख़ारी आर सीबी आर सीबी को भी आर सीबी नाम है उनका SIBICB सुन लोजेगा यहाँ पर बाबा-पर्जित हरीश कुमार यहाँ पर अगर बात की जायें तो मतन कुमार यहाँ पर मतन कुमार भी मतन कुमार भी स्टीम के लिए राहिल शाह है संज्य यादव स्टीम के लिए शंतोज शिव है यूश अशीदेव स्टीम के अंदर है अमसरिंबर्सन स्टीम के अंदर है लोकेश राज है यहाँ पर अगर बात की जाए तो जितंदर कुमार भी स्टीम के अंदर है और आर सी भी आर सी भी नहीं आर सी भी स्टीम के अंदर है तो यह प्लेइग नामर है च्वेपोग सूपर गिलीज की यहाँ पर स्टीम के अंदर है और अगर बात की जाये तो के इस्वरर्न इस्टीम के अंदर है यहाँ पर जी गोड़सन भी इस टीम के अंदर है और वी अथियसा राज डैविड़सन इस टीम के अंदर है, तो यहाँ पर यह BLN तिचे की टीम समझ लीजेगा, गंगा शिर्दर राज़िव इस टीम के अंदर है, टी सरन है, के राजकुमार है, डैरेस उंदर फरानी होँ के मानी भारती आर राज कुमार एंटोनियो द्यास और स्लिम बर्सन एशुरन के इस टीम के अंदर है और बात की जाए तो अथिस्या राज डैविडसन भी इस टीम के अंदर जो है यह दोनों टीमों की प्लेंग लावन है तोजीता है यहाँ पर कहीं ने कहीं बीए इलावन प्रिचे की टीम ने और पहले गेंद बाजी करने का अंडिन ने जो है वो लिया है बस कुछी देरे में जी हां कुछी देरे में यह मुकाबला जो होगा आप सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को और जुड़ जाईए का हमार साथ इस मुकाबले में क्या लगता है आपको खेल जो है वो किस तरीके से रहेगा दों टीमों की प्लेइंग लावन है दोनों टीमों की बाकी अब बढ़ेंगे बात करेंगे यहां पर पिच की तो लाइक करिए का सब्सक्राइब कर दिये चैनल को जगरबात की जाए तो यहां पर बता दें आपको की नरायन जगदीश जो है वो चपक सुपर गिली से रहें खेल रहे हैं और कहीं न कहीं अगर देखा जाए तो एक दो चेंजिस हैं अब यह इलावन तरिचे की टीम ने भी किया तो यह पूरी प्लेइंग लावन लाइक कर दिये चैनल को इंजॉय करिए इस मुकाबले को मुकाबला सूपर से सब्सक्राइब कर दीजे चैनल को और इंजॉय करिए गाजिया इंजॉय करिए इस मुकाबले को समझ लीजिए भाई पिछ किस तरीके से यहां पर रहने वाली है यहां पर चलिए देखते हैं पिछ रिपोर्ट को यहां पर आपको यहां पर देख लीजेगा ध्यान से एक पिछ को आप एक बार दिहान से देख लीजेगा यहां पर पिछ रिपोर्ट आपके सामने हैं यहां पर इंडियन सीमेट कंपनी ग्राउन में खेला जाएगा यह मुकाबला और कहीं ने कहीं यह पिछ बल्ले बाजी के लिए काफी अनुकूल रही है यहां पर कहीं ने कहीं पिछ और यहां पर जो फ़ल्स इनिंग एवरेज्प स्कौरर जी हां फ़ल्स इनिंग एवरेज्प स्कौर जो है वह 150 रनका है एक पचास रन यहां पर पहली पारी मनत्र जाते हैं और देखें पिछले कुछ मुकाबलों से यहां पर अच्छे खासे रंस वो बने है पिछले कल कम कल देखे शाम का वहां भी डेड़ सो रन बने एक साट रन बने वो चेज हुए तो अरुम यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि बल्लेबाजी के लिए काफी अनुकूल यह पिछ है इस पिछ पर जादा बने वाली टीम जीतने जाती है मगर अगर बात की जाए इस पिछ के स्टेट्स की ग्राउन के स्टेट्स के तो नजर डालिएगा आप अठावन मुकाबले खेले गए हैं जी आठावन मुकाबले इस पिछ पे खेले गए हैं इस पिछ के उपर और अठावन मुकाबले में से सटाइस मुकाबले पहले बल्लेबाजी और तिस मुकाबले जो हैं वो यहाँ पर रंचेस करना टीम नहीं जीते हैं और यहाँ पर जो पहले बल्लेबाजी करती है और दूसरे जो यहाँ पर रंचेस करती है वो टीम यहाँ पर बावन परसंट मुकाबले जीते हैं नजर आई है तो मेरे इसाब से तो भाई देखें मेरे साब से बल्लेबाजी क लगी है यहां पर फिर्स टोटल यहां पर लौस कि हम利вой ओर यहां फो धी बहुंआ सब्सक् merch यहां पराइन वी जांचे और लएज्टी बात किया एक लाएज भी होएंग् अगरा और देखेंगे तो पिछ को मेरे हिसाब से शाम के मुकाबले में अगर चैपक सुपर गिलीज बल्लेबाजी करने आती है तो इस पिछ के उपर बनाते में नजर आएगी और यहां पर बीए लाउन तरिची की टीम की बल्लेबाजी यह है वो थो तो मुझे डाउटफुल रहत 51% विक्टेज है वो यहां पर चटकाई है तेज गेंदबाजों ने और 49% विक्टेज है वो यहां पर स्पिनर गेंदबाज चटकाते नजर आए तो यार मुझे बल्लेबाजी के लिए काफी अनकूल पिछ लगी है गेंदबाजों के थोड़ सब मुश्किल है मगर यहां पर इस पिनर गेंदबाज चाहिए तेज गेंदबाज दोनों को यह पिछ जहां वो बराबर मदद करते हैं नजर आती है तो मेरे इसाब से तो अगरा फैंटेसी टीम बनाए तो दो थेज गेंदबाज एक और आउंडर जो है वो रख सकते हैं आप अब आप देखते हैं क् मकाबले का सुर्तिहाल के तरीके से आगे चले गए आप बागी आपको की फैक्टर जी आपको टीम फरारी होए आर राज कुमार हो ठीन अट राजन में एक नाम और चुड़ूँगा चलिए बता दे आपको कि अहां पर टॉस जीत लिया है बी ए 11 तरिची की टीम ने बी ए 11 तरिची की टीम ने टॉस जीत कर पहले गेंद बाजी करने का निंड़े लिया है यहां पर और चापक सूपर गिलीज की टीम जो है वो पहले बल्ले बाजी करेगी और बी ए 11 तरिची की टीम करेगी गेंद बाजी इस मुकाबले में 25 मुकाबला है टी एन पियल 2023 का तो अब चल देंगे ज़रा बात करेंगे प्लेइंग 11 की क्योंकि आप से कुछी समय बाद मुकाबला जो है वो शुरू होगा उससे पहले आप सो को प्लेइंग 11 जो हो दिखा दूँ यहां पर चापक सूपर गिलीज कर रही है बहले बाजी स्टीम के अंदर बता बात किया तो बाबा पर परजित स्टीम के अंदर है एस हरीश कुमार जो है वो स्टीम के अंदर है बात की एम सिलिम बरसन भी स्टीम के अंदर है टी लोकेश राज स्टीम के अंदर है और बात की जाए तो जितिंदर कुमार भी स्टीम के अंदर है और बात की जाए तो यहां पर एक और ख़ाड़ी आर सी बी आर सी बी नाम है उनका एस आई बी आई सी बी जो है वो स्टीम के यहाँ पर मतन कुमार भी स्टीम के अंदर है राहिल शाह है यहाँ पर संजे यादव स्टीम के अंदर है शंतोज शिव है यूश अशीदेव स्टीम के अंदर है एम स्रिमबर्सन स्टीम के अंदर है लोकेश राज है यहाँ पर अरबात की जाये तो जितंदर कुमार भी स्ट कौन कोन है यहां बिए अदर बात की जाए तो के इश्वरन श्टीम के अंदर है यहाँ पर जी गोड़सन जी जी गोड़सन भी स्टीम के अंदर है और वी तिया राज डैविड्सन तियम के अंदर है तो यहाँ पर यह B1M तिची की टीम समझ लीजेगा गंगा शिर्दर राजु इस टीम के अंदर है टी सरण है के राजकुमार है, डारेस उंदर फरानी हो है के मानी भारती, आर राजकुमार है उन्यों दास आर्सलिम बर्सन के इशुरन इस टीम के अंदर है और बात की जाए तो अथिस्या राज डैविडसन भी इस टीम के अंदर जो है यह दोनों टीमों की प्लेंग लावन है तोजीता है यहाँ पर कहीं ने कहीं बीए 11 तरिचे की टीम ने और पहले गेंद बाजी कर बले मैं क्या लगता है आपको खेल जो है वो किस तरीके से रहे गाए तो दो टीमों की प्लेंग लावन है दोनों टीमों की बाकी अब बढ़ेंगे बात करेंगे यहाँ पर बिच की तो लाइक करिए कर सब्सक्राइब कर दिए चानल को जगरबात की जाए तो यहाँ पर ब लें लावन लाइक करेंगे सब्सक्राइब कर दिए चनल को इंज्ड़ॉय करिए इस मुकाबले को मुकाबला सूपर से भी ऊपर रहे गाया आप अब चलिए मुकाबला जो है वो शुरू हो रहा है प्लेयर जो है वो ग्राउंड की तरफ एंटर करना शुरू कर रहे है तो और चपक सूपर गिलीज की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही अब यहां से किस तरीके से चलेगा यह मुकाबला जिया यह मुकाबला जो है वो किस तरीके चलेगा यह देखना होगा बाके लाइक करिए का आप सो लोग सब्सक्राइब कर दीए चानल को और जुड़ते राउंड की तरफ एंटर करना शुरू कर चुके हैं और मुकाबला जो है वो शुरू हो रहाया जिया संतोष शिव और मदन कुमार को भीजा गया है यह वह यहां पर करेंगे गेंदबाजी जिया गेंदबाजी करते नजर आएंगे और स्रुम बरसन क्या रगता है आपको यहां पर गेंद बाजी जो है काफी बढ़िया करें गेंद बाजी दिखिए ठीक ठाक लगी है मुझे कहीं ने कहीं बी एलेवन तरिची के मगर बल्ले बाजी जो में अतियार होता है क्रिकट का टी-20 का बल्ले बाजी जो हो कुछ खास नजर नहीं आई है अब देखते हैं आ अब क्या करते हैं एक बड़े ना यहां पर ना बंड़े ने कर चाहिंए बरकवszy 曲याह घडिया और हजुथद के सद्ट के अंदर धर शुठे हैं आप क्या करते हैं एक बार फिर से यहां पर आर-सलिम पर सन गेर लेकर चल रहेये हैं स्ट्राइक पर मौझूद बलेबाज करायों के सारे खेले संतों शिप ने सिंगल बटोरा है सक्रेल की दिशा में खेलकर इस संगल के सारे बलेबाज यहां पर आ जाएंगे यहां मदन कुमार जिए अ मदन कुमार जो है वो स्ट्राइक प्रिचा तरिच्छे % कम से कम स्क्षुम पर रोका जाए कि कहीं कहीं çe credible किली आ छेस्टर्इक करा स्कूर को और बड़ा similarly मकालज है मगर नरायन चक्दीशन जो है वो आज टीम के अंदर नहीं है शायद दो थोड़ा सा बीमान है शायद इसले नहीं खेल रहे हैं मगर अगर अगर देखा जाए तो यार क्या आज खेल पाई है फिर से पटकी विगेंज रिम बर्सन की गेंज आके बंदूरी करना लगा और गे आफी तेज चल रही है अरुन भाई जुर्चु के हमार साथ हलो ब्रो बाई अरुन भाई कैसे हैं इस मुकाबले में जुड़े हैं क्या लगता है बीए बीए एलावन तरिची की टीम आज कुछ कर सकती है कुछ रण मनाएगी बीए इलावन तरिची की टीम या फिर ऐसे ह भी मुकाबला जो है वो चलता रहेगा ऐसे ही खेल जो है वो हमें देखने हो मिलेगा क्योंकि यहां पर समझ में नहीं आ रहा है पर पटकीवी गेन पुल की आये गेंट को गेन और बल्ले का समझ पर खुवा नहीं यहां पर एक और डॉट गेन आती वी कोई रण नहीं मिल तोड़ा साइम के साथ खेलना होगा यहां पर देखते हैं कि सहीं के साथ खेल पाएंगे एक बार फिर से आरसलीम बरसर चार गेंदे कर चूके है। चैपक सूपर गीलीज का वो भी लेग भाई का सिंगल था एक बाद फिर से आर लिसलिंबरसन किये गेंद मदन कुमार को गेंद को खेला है अब हमें यहां पर एक रण मिलेगा जी यहां पठकी भी गेंद लगा था गेंद उपर जी तरफ काफी गई थी मगर जट तक सब्सक्राइब कर दिए चानल को पचास प्लस की अंडर भाई पचास से कमी बनेंगे भाई पाउर प्ले के अंदर अब इस तक विकेट आएगा क्या नहीं बताओ अब अभी विकेट आया था 20 से पहले-पहले मगर अभी लग तो रहा था विकेट आएगा मगर अब ऐसा ल लाईयों के सारे खेल दिया स्कॉर्स कौर्ड़ा के दिशा में एक रन मिलता हुआ इस गेंद पर जी हा इसके रन के साथ स्ट्राइक पे पे आते वे अहाँ पर बहले बाद समाफ्ती के बाद स्कॉर हो चुका है यहाँ पर तीन रन मेना के सिनुसान के मगर आज शिपक्स से 319 सोभर से और यहां पर टौस टताथ लेए लेवन- folder पीजिकिने पहले और डी क्या करेंगे चलते हैं जरा मुकाबले के तरफ जी हैं सामने मौझूद है ब segments that धेक्ते हैं संको शिव्फ जाएं वह irrigation पिस से खेलेंगे आर्सलिम मर्सन का ओवर तो काफी अच्छा घया है का दूसरे चोड़ से अब टीन गेंद बाझी करेंगे के चाहिए कहाँ यहां पर गेंद बाजी कराने के लिए यहां पर कई करने के साथ के उर्ग कि पहली गेंज यहां बाडाई गेंज़ ती कोई रन लगा शायद पैंड लगा है मगर अमपायन ने बला जी नहीं वाईड गेंड है यह इस वाईड के साथ एक रण और जूरता हुआ चैपक सूपर गीलीज के खाते में चार रण बिना के सनुस्तान के एक ओवर के समापती के बाद जी है एक ओवर जो है वह समापत हो चुका है और के इशुन जो हम खेलता है त्रिची विन करा रहे हो क्या यार वुबल भायर त्रिची को विन कराने का मेरा मंन तो है और तो कह रहे हैं मगर ये स्टीन के बलेबाजी जो है वो कुछ खास नहीं है यहाँ है यहाँ पर देखना होगा यहाँ पर कि तो चलिए यहां से यहां से चलते हैं दर आगली गेंट की तरफ यह के शुरन जो है वह गेंद बाजी करने के लिए हैं शंतोशिव हैं स्ट्राइक पार लेक्ष्टम पे गेंट कलायों को सारे खेल दिया गेंट को स्कुर्ण की दिशा में शेरन खेलिए दस रन बन चुके हैं यहां पर शापक सूपर गीलिस के बिना किस नुखसान के एक तसमान दो गेंदों के बाया संतोशिव पाँच गेंदों में सात रन बना खेल रहे हैं और लाजवाब केश रन की खराब गेंट कलायों कर सारे खेल दिया यहां पर छे रन के लिए जी आ बड़ीए श्यु वाद की उमीद भी है चेपक सुपर गिली से की बड़ा स्कोर यहां पर कड़ा करें और तिर्ची के उपर जो है वह दबाव बनाएं यहां पर एक सब्सक्राइब बन चुके बिना किसे नुस्तान के एक सब्सक्राइब यहां पर सामने मौजूद बलेबाज शंतोषिप फिर कहीं बीटी की टीम यहां पर आज बीए लाव Are Lindsay की टीम ने चौश झीद कर पहले गिंद बाजी करना ने लिया है दूसरा ही ओभर और और ढाल दिया है बीए लाम तर ची की गेंद बाजी के उपर तो क्या लगता आ를गता हैं आपको कि यहां से कुछ कमाल होगा या फिर आज फिर से हमें रन बनते नज़र आएंगे इस मुकाबले के अंदर चलिए एक बाद फिर से के इश्वंगी गें पठकी वी गें इस बार पुल करने गए गें तो बल्य का संपर्क हुआ ही नहीं यहां पर जी हम कोल्याप्स कर जाते हैं यार अब देखो में तो चैपक सुपर गिलीज की टीम ही कुछ करेगी यहां पर बाकी तो बीए लावन तरीची के उपर जी आंट चुका है मेरा हुई चलते हैं जरा मुकाबले की तरफ एक बार फिर से अगली गेंद के शुरन के सामने मौजुद ब पल्ले का संपर्क हुआ है नहीं को और डॉट गेंज यहां डॉट गेंदों का यहां पर सिल्सला जो है वो चल रहा है स्कोर हो चुका है गयार रहे लिए यहां से रंस बनने चाहिए तो इसलिए वो चांसे जहां वो क्रिएट कर रहे हैं बड़े-बड़े शौर्स जहां खेलते नजार है चलिए देखते हैं भी क्या होता है इस मुकाबले का सूर्थिहाल सामने मौजूद बल्लेबाज यहां पर वदन कुमार फिर से पटकी भी गेंज बार पुल कर दिया है गेंज को गेंज जारी है सीधा लॉंगान के दिशा में चौका मिलता हुआ इस करदस किया है और बिल्कुल मौका नहीं चोड़ रहे हैं जब जब मौका मिल रहा है बड़े शौट बड़े प्रहार जो है वो करते नज़र आ रहे हैं अब देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले का सूर्थिहाल बाकि दो पंदरन मन चुके हैं दोवर के समापती के बाद स्ट्राइक पर मौझूद होंगे बले बाद यहां पर संतोशिव जह संतोशिव होंगे स्ट्राइक पर बायात के बले बाद जो कि छे गेनों में आर्ट रन मना चुके हैं और यहां सब देखते हैं गेंदबाजी जह वो यहां से देखता है कौन करता है अब भाई ऐसे को बोल रहे हो रोकर रोकर आया हो क्या रोकर नहीं भाई यार अरुन कुमर भाई त्रिची की टीम पर भरोसा जो है विश्वास ही नहीं होता इस टीम की पता नहीं क्या यह टीम है ना बल्लेबाजी है ना गेंदबाजी है पता नहीं क्या कर रहे हैं एक बार फिर से यहार पहल केल दिया चारन के लिए आर्स लिम बरसन कर रहे हैं गेंद बाजी ऐसा लग रहा है चैपक सूपर गिलीज अज मारे की बहुत बहुत मारे गी मार मार के सुझा देगी इनको क्यों कि आज चैपक सूपर गिलीज की जहां वो देखने को मिल नहीं रही है वो बल्लेबाजी हमे स्कूर अभी भी यहां पर 19 रन बिना के संवस्तान के स्ट्राइक में मौझूद है बल्लेबाज जी हां ऐसी सिचुशन में बहुत बल्लेबाजी चल रही है कहीं ने कहीं चैपक सूपर गिलीज की बाबा परजीत को आना बाकि है और बल्लेबाजी में दम जरूर है जिए दम जरूर है चैपक सूपर गिलीज की और एक बड़ा स्कूर जो है ऐसा लग रहा है बनी बनी जाएगा यहां पर जिस सबसे बल्लेबाजी चल रही है चलिए देखते हैं क्या होता है यहां पर फिर से सामने मौझूद बल्लेबाज यहां पर जो है यहां पर बल्लेबाज सामने फिर से देखते हैं आप संतोश शिव हैं स्ट्राइक पर आर्स लिम बर्सन के वर के अगली के एक और डॉट गें जी हां एक और डॉट गें आप टीवीज ओवर के अंदर क्या लगता है आपको क्या लगता है आपको यहां से कुछ होगा कमाल या फिर असानी से एक हैं यहां पर जो है वह कहीं ने कहीं तुसरा वर दिना चाहिए तक दुनों बल्लेबाजों में से किसी एक बल्लेबास को आउट करते थे संदीब भाई कहने को डिनी सर जी आज का संतोश शिव जल्वा बहारी लग रहा है बिल्कुल बल्लेबाजी इनके अच्छी लग रह हैं बल्लेबास स्कूर तो बनाएंगे और आगे बढ़ाएंगे भी देखते हैं बिक्या होता है यहां से और दौनों बल्लेबास तो कोशिश कर रहा है कि कि रहा है यहां आपर अरबात की जाएज चलिए गिलतें से रागली गेन बाजी के तरफ यार्ट स्लिम बर्सन के अवर के अगली गेन पाचवी गेन एक बाद फिर से बड़ा शॉट शंतोशिव का एक और चौका आता हुआ उनके बल्ले से और स्कोर पहुसता हुआ यहां पर 23 रन बिना किसी नु जो है हमें देखने को मिलेगी क्या ओक ऐसा ही जिसता से बल्ले बाजी चल रही है ऐसा लग रहागी है फिर से बीए 11 तरिची की टीम जिए वो निराश निराश करेगी यहां से अब फिर से आर्सलिम बर्सन के और के आखरी गेन कोई रन नहीं मिलेगा इस गेन पर ओवर की समाफ्ती होती भी तीन ओवर तैईस रन जी यहां तीन ओवर तैईस रन बन चुके हैं यहां पर तीन ओवर तैईस रन स्कोर हो चुका है यहां पर चैपक सूपर गिलीज का आप देखते हैं यहां से किस तरीके से खेला हो बहें खेला क्या हो बहें तो पेला हो बहें ऐसा लगा बहुत मारेंगे और जिए अब मारेंगे इतना मारेंगे ना यह सोच भी नहीं पाएगे कितना मारा है सब्सक्राइब कर लग रहा है आपको कुछ करेंगे कि नहीं अपको कब आएगी विकिट चाहिए यहां से देखते हैं भाई अभी क्या होता है बागी तो प्रिकित के चैंस बहुत काम है बिए 11 रिची की लिए इन भाजी देखकर मुझे सब्सक्राइब नहीं निया देखते हैं देखते हैं devidson क्या कवाल करते हैं लिए बागी आज चंतो शिव नी तो स्टार्ट अच्छा किया म स्कूर के अगर बात की जाए तो 23 रन बेना के सनुस्तान के नरायन जग्दीशन के ना होने के बाद भी ये दुरों बलेबाजों ने काफे अची बलेबाजी जह वो कर रहे हैं यहाँ पर इस बार तो यॉरकर की थी डेविट सन्न ने आते ही बिलकुल स्टम्प की लाइन में यहाँ पर शटका लगता हुआ यहाँ पर छटका लगता हुआ यहाँ पर पर तीन देशलत दो गेंदे हो गई हैं जी हां पढ़ने के बाद के अंदर की तरफ आई और जाकर लेक्स्टम्स से टकराई और स्टम्स जाके जी हां पीछे की तरफ गिरता हुआ यहां पर और बोल्ड हो गए मदनकुमार पर चेपक सुपर गिलिस की चीम को 23 रन एक पर मदनकुमार को अब देखने बात रहेगी नए बलेबाज कौन आंगे जी हां बाबा परजित हो सकते हैं बलेबाजी करने के लिए यहां पर और बलेबाजी जहें वह काफिछी करते हैं अच्छे फॉर्म में नदर आते हैं आप रभी भाई करेंगे अभी ओके ब्रो नं पर जित काफी अच्छी करी है लुकावलों के अंदर तो क्या आज भी उसी तरीके की बलेबाजी करेंगे बाग्या बाबा पर जीट के लिए आज पचासवाटी त्रीटी मुकाबला है TNPL का और क्या 50 मुकाबले के अंदर बले बाजी अच्छी होगे मगर यहां पर बात कर जिया है डेविट सन की गेंद बाजी जै वो काफी अच्छी है और आज गेंद थोड़ा सा आगे रखने कोशिच चाहिए बाबा परजीट को अगली गेंद बार अंदर आती भी गेंद थी पढ़ने के बाज गेंद बाहर की तरफ निकली पूरतरी केसर मिस कर गए बाबा परजीट इस गेंद को मिस कर गए स्कूर अभे भी 23 रन एक विकेट नुकसान पर तीन दुसण और तीन के लोगा खेल होच को हैसमा बिकेट आएगा विकेट रोवी भाई के देखो रोवी भाई विकेट आना चाहिए भूकेट आएगा तो मज़ा भी आएगा इस खेल में खेल में अगर विक्टे आएं तभी खेला हो वे चलिए देखते हैं खेला हो वे अपेला हो वे सब बताएगा मुकाबले में किस तरीके की अब गेंद बाजी जो है वो देखने हो मिलेगी डैविट सर अभी तो तीन गेंदे करी हैं इंप्रेस किया है काफे ची अगली गेंद इस बार सामने मौझूद बलेबाज यहां पर गेंद को खेलते ही डिफेंस कर दिया था एकन लेनी की मांग ची मना किया वहां पर संदोश शिव ने और स्कोर अभी भी तेई सर ने एक विकेट नुकसान पर तीन देशनलों चार गेंदे हो चुके हैं बढ़ तबी तो मज़ा आएगा इगर इसी तरीके की गेंद बाजी जहां वो करते हो नजर आएंगे यहां पर देखते हैं अभी क्या करते हैं यहां पर चलिए सामने हैं मौझूद बलेबाज बाबा पर जित अच्छी स्ट्राइक रिट से और अच्छे आवरेस से बलेबाजी ज लो पांच गेंदों का खेल हो चुका है समा बहतरीन श्राट यहां पर लगाया बाबा अपर जितने और बाबा पर बलेबाजी जहां वो काफी अच्छी करते ही हैं और डैविट्सन को अहां पर अपनी लाइन को बदलना चाहिए अब देखते हैं क्या लाइन बदल पाएं अठाइस और एक विकेट नुकसान पर चार ओर के समाप्ति के बाद चैपक सूपर गिलीज का स्कोर है स्ट्राइक पर होंगे संतोष सिव अब को यह स्ट्राइक पर होंगे बाबा पर जित अब देखते हैं कि इन बाज़ी कौन करेगा पाँच वावर के बारा के इंदे ब पड़ियां बात चोटी एंटरि यह का हुँ तो ले लूँ आपके जुमान पर और जाएंगे कहां जाएंगे सर जी कहां जाएंगे आप किधर जाएंगे आप क्यों जाएंगे आप ये बता दीजेगा मुझे जराइबार फिर से अगली गेंद यहां पर सामने मौजूद बलेबाज हैं यहां पर बाबा अपर जित अगर चैपक सुपर गिलीज के स्कोर को रोकना है तो बाबा अपर जित को अगर सस्ते में आउट करेंगे तभी का अब देखते हैं दूसरे और में क्या करते हैं इस बीच ओवर के पांच वी गेंद पांच वर के पहनी गेंद स्ट्राइक पर मौजूद बाबा परजित इस बार बड़ा शौट खेल है जी हां और उस्टों के बाहर ये गेंद थी इसको सीधा बले सीधा बले से खेल दिया इस बार गेंद गई सीधा मिड़ाफ के सर के उपर से चौके के लिए चारन आता हुआ यहां बड़िया खराब गेंद थी थी थोड़ी सीए बागर शौट उससे बड़िया बले के बीचो बीच से यह गेंद लगी बाबा परजित के और चौका बटोरते हुए इस गेंद पर शौके के साथ स्कोर हो जाएगा यहां पर बत्तिस रण एक विकेट नुकसान पर चारदर सौनल एक गेंद खेल हो चुका है समाल बाबा पर जित क्या कर रहे हैं जबरदस्त बलेबाजी कर रहे हैं जबरदस्त बलेबाजी जो है वो कर रहे हैं चलिए एक बार फिर से पेश्वरन जो हैं ओवर की दूसरी गेन लेकर चलते हुए स्ट्राइक पे हैं बाबा पर जितने अपना रुख साफ कर दिया है दस गेनों में जी अच्छे गेनों में दस रन बनाते हो नजर आए हैं आपर टौजे तो बी एलेवन तरिचे की टीम ने पहले गेंद बाजी कर सब्सक्राइब करेंगी है मगर वह विकेट टेकिंग डिलिवरीज यहां वह देखने को मिली नहीं है अब देखते हैं क्या करेंगे यहां पर अब स्ट्राइक में मौजूद है संतोशिप बायहत के बलेबास जो की दो चौकिक शका लगा चुके हैं बारा गेंदों में सु कोई गलती नहीं करी और कैश पकड़ा है यहां पर और शंतोशिप का भी विकेट जाता हुआ दूसरा जट का लगता हुआ यहां पर चैपोक सूपर गीलीज की टीम को और यहां पर आउट होते हुए संतोशिप शंतोशिप तेरा गेंदों में सोलर मिना कर दो चौकिक शक सब्सक्राइब कर दीए चैनल को और जुड़ते रही है यहां पर बड़ी जबर्दस यह गेंद ती उससे बढ़िया यह कैश पकड़ रहे हैं अच्छा ही लग रहा है कि कैश पकड़नी भी चाहिए कैश पकड़ दें तो कैश छोड़ने ही आती है यहां पर चलिए चलते ह है के मनी भारती ने और गेंद बाजी करिए इश्वन ने शंतो शीव आउट हुए हैं मगर आप संजी आदव जियां संजी आदव जो हैं बल्ले बाजी करने के लिए हैं यह भी अपना पचासवा मुकाबला जो हैं यहां पर इस बार संजी आदव और बाबा पर जित दोन सब्सक्राइब करेंगे इस मुकाबले के अंदर लाइक करिएगा आप सो लोग सब्सक्राइब करिएगा चैनल को और जुड़ जाईएगा हमार साथ इस मुकाबले के अंदर यहां पर स्ट्राइक पर मौझूद जियां स्ट्राइक पर मौझूद हैं यहां पर बाबा पर जित जियां बाबा पर जित मौझूद हैं स्ट्राइक पर अब देखने बात रही किस तरीके से खेला हो बे खेला हो बे या पेला हो बे समय बताएगा मगर मुकाबला जो है वो काफी बड़ी हैं रहने कि उमीद है और चाहेंगे कि एक जबरदस्त मुकाबला जो है वो देखने हो बिले चलिए हां से एक पर फिर सबड़ियां गेंथी संजी आदव को कोई रन नहीं मिलेगा इस केंद पर स्कूर की बात की जाए तो स्कूर अभी भी 34 रन 2 विकेट नुकसान पर 4.5 खेंदों का खेल हो चुका है समापत मेरे साब से तो भाहिया पर समली बल्लेबाजी करेंगे बापा पर जीदिया फिर लंबी पारी खेलेंगे यह देखना होगा इस मुकाबले में काफी लोग आज बीटी को सपोर्ट करने भाई लगता है बीटी की टीम ने जलवा दिखा दिया अपना कुछ ऐसा बात है कि बीटी टीम आज अच्छी कर रही है या अच्छा खेल रही है और अच्छा कर रही है अब देखते हैं क्या होगा इस मुकाबले का सूर्तिहाल ब यहां पर बाबा परजित को स्लोर बाउंसर किया पुल किया और मिड़ विकेट बाउंडरी के पर फिल्डर जहें वो खड़ा था और वहां पर पकड़ी है कैची अच्छ फील्डर ने और एक और विकेट गिरता हुआ यहां पर छैपोक्स सूपर गिलीज का जिशेपोक्स ओवर में 34 रन 3 विकेट नुकसान पर चैपवाक्स सूपर गिलीज का स्कोर है यहाँ थोड़ा सा चुछशन जो है वो खराब होती भी चैपवाक्स सूपर गिलीज के लिए 34 रन 3 विकेट नुकसान पर स्कोर हो चुका है और 2 विकेट खो दिये है पर तीन विकेट खो दिये हैं पाउर प्ले के अंदर तो कैश अपört सूपर गिलीज की टीम आज थोड़ा लड़का रही है जी हाँ आज थोड़ा सा लड़का रही है यहां पर और मुकाबले में बन रही है जान यहां पर क्या भी ए लाउन्त त्रिचे की टीम आज अपने प पकड़ा केमनी भारती ने यह दूसरा केमनी भारती ने ही पकड़ा था के ricci पहले भी शंतोशजिव का और उसके बाद के मनी भारती ने पकड़ा है के बाबा परजित और प्रेकर मिलाकर क्रीस में मौझूद हैं वो होंगे स्ट्राइक पर पावर प्ले का अभी भी आखरी ओवर बचा हुआ है अब देखना होगा क्या रहता है क्या रहता है मैज का सूर्तिहाल किस तरीके से चलता है यह खेल क्या यहां पर बनेगी बात चलिए एक बार फिर से यह यहां पर बड़ी आग डाल ल नहीं मिलेगेगी डेविटीस संती कोई रण नहीं मिले खैथ के इक और विकेट यहां पर मिल सकता है क्या ये देखना होगा जी या ये भी समझना होगा क्या होता है यहाँ पर अब किस तरीके से खेल आगे बढ़ता है लाइक करिएगा आप सब्सक्राइब कर दीए चैनल को और जुड़ जाईएगा हमार सद इस मुकाबले में बाकी तो खेल चल रहा है खेल चली र पांच दिशनलों एक खेल हो चुका है समाथ बेटी बिन करेगा रिपोर्ट गोलुक होना भाई आज मैंने बीटे पर लगा दिया भाई सेम यह बाई लगा दिया नहीं मतलब पहले विकेट से बहले-पहले लगा दिया थे और बैठा हूं आज कहीने कि जीत को दिखना चा पांच दिशनलों दो गेंदों का खेल हो चुका है समाप जी आपांच दो गेंदे हो चुकी है और सुच्योशन यह है कि यहां पर चैपक सूपर गिलीज को थोड़ा सा सयम के साथ बले-बाजी करनी हो चीम का स्कोर आगे लेकर जाना है चलिए एक पर फिर से स्ट्राइप पर मौझूद जितंदर कुमार खेलेंगे अपनी पहली गेंद इस मुकाबले की और किस तरीके से खेलते हैं पाउर प्ले का आखरी ओर से चत्य सरन बने हैं तीन विकेट के नुक्सान पर चत्य सरन बने हैं अब यहां से क्या लगता है आपको कि विकेट विकेट निकालें या फिर अब चलेगा अरे आम गोलू ब्रो अचारू बाई अपनी रिपोर्ट बदा रहे क्या है वाजी वाजी वाँ अपनी रिपोर्ट गोलू भाई ले डैविट सरन स्ट्राइक मौझूद है चलिए यहां पर जितंदर कुमार की ये गेंद बढ़िया गेंद थी ये को को आउट कर दिया बाबा परजित को आउट कर दिया मगर अभी मैच खतम नहीं हुआ है यहां पर भी यह उनकी ठीम को प्रेशर बना के रखना पड़ेगा इस मुकाबले के अंदर कहीं ने कहीं चैपक सूपर गीलीज के सामने तो क्या बना गया प्रेशर बना पाएंगे यह देखने लिए बात रहेगी चलिए लाइक करिएगा आप सो लोग सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को और जोड़ जाईएगा इस मुकाबले में कि मुकाबला अभी चालू है चलिए यहां पर फिर से अगली गेंद अच्छी गेंद एक और डॉट गेंद जी अलग टाहें आपको यहां से कुछ कमाल जो है वह देखने को मिलेगा या फिर अभी भी वीच भूब सुपर गीली की कुशिश ही रहेगी कि इन बच्छी करते हैं वह वाइड फिर से यहां पर गेंद बाजी करते हैं पर वाइड गेंद यह अगली गेंद आपांच्छी गेंद यहां से कोई सुझाल भाई कहा है अरुबाइब कौन स्टीम से मैच इतारे लोग अपना दिमाग लगा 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 गाए छुपक छुपक लिए पांच भी पावर प्ले का या करी ओवार इस बार जितनर के बले पहले लगी है लिए बढ़िया तरीके से और चौका मिलता हु सब्सक्राइब कर दिए चैनल को जुड़ता रही है हमार सथ इस मुकाबले करने होगी चलिए एक तालीस रन बन चुगे तीन विकेट नुकसान पर कहा तब चालीस रन तो बनाएंगे और बना लिए चालीस रन पांत असलों पांच गेंदे अगले के डैविडिसन के सोवर के सिंगल लिया जितन दुर कुमार ने और स्ट्राइक रखेंगे अपने पास स्ट्राइस पाउर प्ले समाप्त होता हुआ चेवर के समापते के बाद 22 रन तीन विकेट के नुकसान पर स्कोर हो जायएगा चैप औक सूपर गिलीस का स्कोर हो जायएगा यहां पर और जितनर कुमार होंगे स्ट्राइक पर अप अगले चौदहा ओवर में जी आगले वह देखने लिए बात रहेगी चलिए यहां से चलते हैं मुकाबले की तरफ बढ़ते हैं जरा मुकाबले के साथ कौन कर रहा है वह सब सीच जी के साथ हैं और मनी मन सोच रहें कि बहुत बार और बिल जाए वह अच्छा खेल जाए थोड़ा सा तो मज़ा आएगा फिर स्केल से यहां पर अब 6 वर हो चुक है बाकी आप सो लोग जो है कलानबुक के साथ जाइन करते रह फिर जाएं यहां पर आफ गूगल पर पा फोन पर बैंक ट्रांसफर से कर सकते हैं और विड्रॉल जो है आपको यहां पर फ़र्श डिपोजिट करते हैं तो आपको 20% का बोनस मिलता है क्रिकेट और फ़र्श डिपोजिट कर सकते हैं तो खेल रहे हैं तो खेल यह और चीत यह कल्यान बुक के साथ लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइव चैट के अंदर मैंने पिन कर दिया है और खेल यह और जीतिये का यहां पर बात की जाए तो एंटोनियो दास गेंद बाजी करने आए हैं पहली गेंद पर सिंगल लिया था दूसरी गेंद अब खेल रहे हैं आर संजी आदव आर संजी आदव ऐसे दिखा जा तो बल्ले बाजी अच्छी करते हैं मगर इस सीजन म मुकाबले के अंदर किस तरीके से खेल जो है वह चलते नजर आएगा लाइक करिए आप सो लोग सब्सक्राइब करिएगा चैनल को और इंज्वाइब करिएगा इस मुकाबले को करते रहिए खेला हो बैए चलिए अगा इन्टोनिदास के ओवर के दूसरी तीसरी गेंद इस बार साथवा ओवर चल रहा है स्टार्ट अच्छा मिला है मागर यहाँ पर जितंदर कुमार को यह गेंद इस बार बड़ा शॉट खेला है चौका बठो रहा है यहाँ पर कही कहीं जितंदर कुमार ने एक और चौका आता हुआ जितंदर के बल्ले से स्कोर हो जाएगा 48 रन तीन विकेट के लुकसान पर 6.3 के लिए खेल हो चुका है समाप जितंदर कुमार जियां जितंदर कुमार जो हैं वो स्ट्राइक में मौजूद हैं चले यहां से बात की जार तालीस रन बन चुके हैं तीन विकेट नुकसान पर और रन जो है अब बन रहे हैं कहीं जेतंदर कुमार कहाने के बाद फ्रसा मोमेंटम जो है ऐसे लगा चैपक सुपर गिलीज की तरफ जो है वो जुका है और अब यहां से देखना होगा चैपक स्कोर खड़ा करती है सिचुएशन यहीं अभी सिचुएशन तो भी यहीं है कि आराम अराम से खेलें आराम अराम से चलें अब देखो क्या करता है यहां से उननचास रन बन चुके हैं तीन विकेट के नुकसान पर छे दशनल लव चार गेंदे हो चुकी हैं एक बार फिर स खेल रहें और साथ दे रहें इनका क्यालता तिर्ची की टीम आज जी सकते हैं इस मुकाबले को तिरिभ भाई करो भाई नौर्थ ग्रूप के मैच में रिकावर कर दिया बाई नौर्थ ग्रूप कौन सा उपएश चल रहा भाई वर्सिस नेपाल का मैच भी आज बड़ा ज चुका है अच्छे दिसमना पाल बागे अफसलों जो है कल्यान बुक के साथ जॉइन करते रहें यार लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचान में पिन कर दिया है उस लिंक को क्लिक करके आईडी करेट करिएगा खेलेगा और जीतिया कलान बुक के साथ मिनमन डिपोईट जो है सिर्फ सौरपे का इंटोनी दास के ओवर के अगले के इस बार आखरी गें थी सिंगल बटोरा संजे यादव ने और आठ रनाइस ओवर से साथ ओवर समावत हो चुके हैं पचास रन तीन रिकेट नुकसान पर चैपोक सूपर गिलीज का स्कोर है और स्ट्राइक पे ह पाबला जो है काफी बड़िया रहने की उमीद है क्या लगता है आपको यहां से चैपोक सूपर गिलीज की टीम एक बड़ा स्कोर खड़ा करेगी या फिर यहां से इस मुकाबले को जीतेगी कहीं ने कहीं चैपोक सूपर गिलीज या फिर बीए 11 बीए 11 तरिची की टीम भ अब किस तरीके से चल रहा है ये खेल आप सब लोग तयारी कर ली जए भई आज बढ़ीया मुकाबला जो है वो चल रहा है जी हाँ एक जबरदस्ट मुकाबले की मुझे उम्मीद भी है और लग रहा है चले ग़े चलेगा भी भाई चलेगा भी एक जबर्दस्त मुकाबला चलिए देखते हैं क्या होता है और किस तरीके से बढ़ता है ये खेल और किस तरीके से चलता हुआ नजर आएगा ये खेल स्कूर हो चुका है पचास रन तीन विके नुक्सान पर यहाँ पर जो है एक और गेंदबास नहीं गेंदबास आ रहे हैं गेंदबासी करने के लिए गेंदबास का नाम जरब बता दें आपको यहाँ पर कौन से गेंदबास हैं वो गेंदबासी करने हैं इस मुकाबले में गोड संजी यहां पर कोई रण नहीं मिला है इस गेंद पर क्या लगता है कि कुछ विकेट का भी संकेद बन रहा है कि कुछ न कुछ तो होगा इस मुकाबले में ऐसा प्रतीक हो रहा है इस बीच अगली गेंद दूसरी गेंद इस ओवर की यहां पर एक और डेंड के डॉट होती भी तो यहां पर डॉट गेंद का सिलसला जो है वो सही चल रहा है और डॉट गेंद बन रही है और डॉट गेंद आ भी रही है हो भी रहा है डॉट गेंद गेंद बाज रुके जरूर है यहां पर देखना होगा दो लगातार अच्छी गेंद दो लगातार बढ़िया गेंदे करते हो, नज़र आ रहे हैं यहां पर, जो है, यहां पर जबhrसन, गोर्षन के अबर के अगली केंद, और फिर से, गोर्षन के अबर के अगली केंद, एक पर फिर से संजे यादव संजे यादव को एक और बढ़िया गेंद लगा तर तीन चार डॉट गेंद है नौर्थ ग्रूप वाले मैच मस्त हैं दिन के तीन लॉस अभी तस दिन में सब रेकॉर हो गया बता दो भाई कौन से मैच है मुझे बता दीजिए घरून भाई मैं भी खेल लोग है यहाँ पर चलिए एक बार फिर से गोट्सन की ये गेंद पांच गेंदे लगा ता डॉट कर चुके हैं आखरी गेंद है संजे यादव को तो क्या आखरी गेंद पर कुछ कमाल करेंगा जी हाँ एक और बढ़िया ओवर यहाँ पर मेडन ओवर कर दिया गोट्सन ने आठ आठवा ओवर था यह और इस आठवे ओवर को मेडन कर दिया यहाँ पर आठवर समाफ्ती बाद पचास रन बिना के सब्सक्राइब नुकसान पर आठवर के समाफ्ती के बाद श्यापक सुपर गीलीज का स्कोर है स्ट्राइक पर होंगे बलेबाज आर संजे अदव थे और देखेगा तेरा गेंदे खेल कर चार्म ना है पूरा पूरा ओवर मेडन गया है गौर्सन नहीं एक रमीन नहीं दिया इस ओर में स्ट्राइक पर आ गया है जितंदर कुमार आप यह थोड़ा सा सुच्योशन खराब करने लिबात है कि भी आज खेल नहीं रहे है लवलाज इसा आप से यह खेल आज चल रहा है और जिस आप से भाग रहे है ना आज विए 11 तरची का खाता खुल आके मानेंगे यह लग रहा आ इसा खेला हो बना देखने वाले बात रहें कि चलिया जलता है जर्म मुकाबले की तरफ सामने मौजू धितंदर कुमार पहली गेंद इ बचा लिया इस गेंद पर दो रन और बचा लिये जिया दो रन और बचाते वे स्कोर पहुसता हुआ बावन रन तीन विकेट के नुक्सान पर आठ दशानल एक गेंद का खेल हो चुका है समाफ्त मेरा मार मार आउट मार हारन बाया फॉम में लग रहे हैं चलिया एक बार फि विकेट मिलता हुआ जितिंदर कुमार का विकेट निकालते हुए गंगा श्रिधर राजू और एक और जटका लगता हुआ यहां पर स्कोर पहुसता हुआ बावन रन चार विकेट नुक्सान पर आठ दशामलव दो गेंदों का खेल हो चुका है समाप जी आए यहां से एक और विकेट मिलता हुआ जब यह 11 तरिची की टीम को जितंदर कुमार होते हुए कैच आउट नौ गेंदों में बनाए है तेरे रन और लीजिए एक और विकेट गिरेगा यहां पर राजू आए हैं गंगा श्रिधर राजू ने कर दिया है कमाला एंटोने दास ने पकड़ नौ गेंदों में तेरा रन बनाकर खेल रहे हैं और लीजिएगा लीजिएगा खेला होबे खेला होबे अपेला होबे यहां पर यह देखना होगा जिया हरी इश कुमार बल्लेबाजी करने आए आज लग रहा कि बीए लाउन तरिची की टीम एक्च्वल में जिस्टे जिन ढाउन जिस्टेम को विन मैं रहें आज खेलना बीए लाउन तरफ जाता जुका हुआ है वाज भी लाउन तरिचे की टीम की तरफ जिए और जुके हुए हैं तो मेरे साथ से भी एलाउन यह मैच को स्किप करना ही फाइदामन रहेगा आप सब के लिए यह बतारा हूँ जो पर बीए इलावन तरिची की टीम ने आज थोड़ा सा प्रेशर जो है बना के रखा हुआ है इस मुकाबले के अंदर देखते हैं क्या करते हैं आगे के मुकाबले के अंदर आगे के इंद बाजी जो है वो किस तरीके सलती है बावन रन बन चुके हैं चार विकेट नुकसान पर आर्दसन और चार गेंदवा खेल हो चुका है समाफ देख पर फिर से गंगा शेरदर राजु की ए गें सामने माज इसन लग रहा है कि लग रहा है आभार चल रहा है अंगा श्रिधर राजू ने भी विकेट निकाल लिए और लिए और निकाल रहे हैं और जिसे रहा हो यह चलिए आखरी गेंथी कोई रण नहीं मिला हरिश कुमार चार गेंदे खेल चुके हैं और कोई भी रण नहीं मिला है आर संजी वाद अजयादब पर स्ट्राइक है नौ वर के समापते के बाद बावन रण चार विकेड नुकसान पर क्या आज बी ए इलावन तरिची की टीम जे है वो उस त तरिके से ये मुकाबला चलते निदर आए गालाए करिएगा आप सब्सक्राइब करते रिए चानल को बाकि आप सब लोग जो है यहां पर कल्यान बुक के साथ जॉइन कर लीजेगा लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइच रमन पिन कर दिया है उस लिंक को क्लिक करिएगा वट्सप मेसेज करिएगा अपनी आईडी जो है वो ले लीजेगा यहां पर मिनिममम डिपोजिट जो है सुर्पे का मिनिममम विड्रॉल जो है वो सुर्पे का डिपोजिट आप गूगल पे फोन पर पे पेटियम से बैंक ट्रांसफर से कर सकते हैं विड्रॉल आपको 15-20 पर पर गणने पर बैंक अकॉन मिल जाएगा और आज ही दियान रखिएगा आज ही आईडी करेट करते हैं और 200 पर डिपोजिट करते हैं तो सौर्पे का बोनस जो है कल्यान बुक की तरस से आपको फ्री मिल रहा है प्लस आपको पहले डिपोजिट करने का पकरने पर 20-60 प मुकाबले आजिदे सकते हैं चाही करिकेड फुटबॉल टनिस हो आप सारे मुकाबले लाइदे सकते हैं कल्यान बुक की आईडि के पर अभी जाइगा डिवी लिजिए गा लिंक है डिस्क्रिप्शन में जा पिन कर दिया है उस लिंग को क्लिक करके वर्टस आ मेसेजज कर स्कोर हो चुका है 24 रंड चार विकेड नुकसान पर 29 शनलब दो गेंदे हो चुके हैं इस भीच हवा में खेला इस शॉट को आर संजे यादव ने बढ़िया शॉट अच्छे रंड मिलेंगे इस गेंद पर जी हां कोबसूरत ये शॉट काफी देर के बाद एक बड़ा शॉट खेलते हुए नजर आए यहां पर कहीं ने कहीं शैपक सुपर गिलीज के बलेबाद आर संजे यादव चित प्रेशर को रिलीस कर रहे थे यहां पर और चका बठो रहा है जी हां चका बठो रहा है इस गें पर दबाओ ब्यूर तरीके से डाल के रखा हुआ है यहां पर गोटसन ने गोटसन के वर कि आप यह चौती गेंद आर संजी यादव को आप देखना होगा संजी यादव जहां किस तरीके से सिंगल मिलेगा इस गेंद पर जियां सेंगल मिलेगा क्या बोला भाई सोब और सब्सक्राइब करना है चानल को और जोड़ जाना है हमार साथ इस मुकाबले में और खेल जो है वो चल रहा है मगरा सिचुशन यह है कि बड़ी धीमी गती से चल रहा है बीए 11 तरिची की टीम कोशिश जरूर कर रही है यहां पर विकेट निकालने का और विकेट निकालने सकस्वल रहे भी हैं मगर अब सिचुशन यह है कि रन सही होंगे चलिए एक बार फिर से यहां पर आगली गेंट गौटसन के इस ओवर की हरीश कुमार है स्ट्राइक पर एक और सिंगल आता हुआ 62 रन बन चुके हैं चार विकेट के नुकसान पर अगर देखा जाए तो यहां पर चैपक सूपर गिलीज की कोशिश यही है कि थोड़े बहुत रन्स बनाए जाए और टीम का इसको जह है वो आगे की तरह बढ़ाया जाए चले देखते हैं यहां से क्या होता है इस मुकाब 64 रन चार विकेट नुकसान पर चैपक सुपर गिलीज के साथ जी शापक सुपर गिलीज का स्कूर हो चुका है दसावर आधी पारी समाफत हो चुक है साथके बचिए बची है या इस टोटल को रोख करेगी कोशिच करेगी या फिर बना लेंगे जी यहां बना लेंगे असलेक तुराइब बना लेंगे कि बारा ना आया इस ओवर में दस ओवर समाप्त हो चुके हैं आप आगे देखते हैं क्या होता है इस मुकाबले का सूर्तियाल काफी लोग जुड़े यार प्ली चलना को डिया स्ट्रीम को लाइक नीजे इस मुकाबले को मेरे इस थार्य। ठीक ठाक रहने की उमीद है चीक-ठाक रहने की उमीद है और डिसे हसाब से मकाबला चल रहा है पहले को ना अगर बाद की कि जा ए इस वार सेंगल लिया उाप इघन पर साथ ऩ्पर सिंगल ने में और पर जाए हरीश कुपार को इस गेंद के superior परangesे सकोर अagain infections पर अब गंगा शिर्दर राजू की अवर के अगे लिगेंस बार एक और विकेट मिलता हुआ लीजिए पाच हुआ जटका लगत्वा यहाँ पर हरीश कुमार होते वे कैच आउट एक और विकेट गिरता हुआ चौसट रण पाच विकेट नुकसान पर दस दसनलब दो गेंदवा खेल हो चुका है समाप सामने थे हरीश कुमार और हरीश कुमार को यहाँ पर गंगा शिर्धर ने आउट किया है गंगा शिर्धर राजू ने आउट किया है दो विकेट शटका चुके है यहाँ पर गंगा से यहां पर खेल रहे हैं इस मुकाबले के अंदर और लीजिए अरीश कुमार भी पवेलियन जाते वे स्कोर हो चुका है चौसट रण 5 विकेट नुकसान पर 10-10 लंतों गेंदे हो चुकी है हरीश कुमार आट गेंद में दो रम नाकर पवेलियन जाते वे विकेट चटकाया गंगा शिर्दर राजू ने और कैश पकड़ा जी यहां एज और गॉन जी यहां एज लगा है और अपड़े गेंद बाजी कर रहे हैं गंगा शिर्दर राजू पहले शुरुआती मुकाबले में गेंद बाजी की थी और इस मुकाबले में भी गेंद बाजी करते नजर आ और अच्छी गेंद बाजी कर रहे हैं गंगा शिर्दर राजू को कम से कम स्कूर पर आउट कर दिया आधी टीम पविलेंट जा चुकी है 58 गेंदे बची है इस पारी के गले 58 गेंदों के अंदर क्या यहां पर शेपाउक सूपर गीली की टीम को अहां पर अलॉट कर सकती है बीए 11 तरची की टीम यह देखना होगा चलिए लाइक करते रही है आपसों लोग आज हड़ अटेक मैज देखने मों मिलेगा शेपाउक सुपर गली फिर भी जीते की देखे जाओ नियोन भाई में तो करो एकजिट मार दो छोड़ दो मेरा मन नहीं इस में क्योंकि देखो सब्सक्राइब करने के लिए सिंगल लिए इस गेंद पर गंगा शृतर राजू की ती चौथी गेंद पर स्ट्राइक पर आते हैं और संजे आदव को अगर आउट कर दिया ना तो फिर आप सोच के चलिए एक सचाले से सुपेंतालिस रंका जो आकड़ा है चूना चाहती ह वो ठीम चैपक सपर गिलीज वो निकल जाएगा अरुन भाई कोई लॉस्ट कटने अराम से बैठकर मैच को इंजॉय करिए और खेला करिए खेला करिए और खेला देखिए यहां पर इस मुकाबले में चलिए देखते हैं अभी क्या होता है इस मुकाबले का सूर्थिहाल आ स्कोर हो चुका है अब 65 रन पांच विकेट नुकसार पर गंगा शिर्दर राजू के ओवर की अगली के इंद यहां पर आखरी के इंद यहां पर सामने है आर संजेय आदा विस बार बड़ा शॉट केला है चौका बठोरा है जी हां चौका आता हुआ इस गेद पर शौके क स्कोर पहुज़ चुका है 69 रनस लॉस ओ5 बिखिट 11 ओवर की समाफि जो हो चुकी है इहां पर 69 रनस ओ5 विकेट स्कोर हो चुका है turnaround बाजी तो देखिए बहुत अच्छी करी है अब आगे देखने बात रही किस तरीके से खेलेंगे अभी सिचुशन तो यही है कि बीए इलावन त्रिची की टीम बिलकुल दबाव बनाकर बैठी हुई अभी भी चाववन गेंदुगा खेल बचा हुआ है चाववन गेंदुग में कितने मनाएंगे आप अरुन भाई को एकजिट मतले आज बैठर हो पंद्रावर कहां स्कोर होगा बाई जिसाब से लगए मुझे होगा पंद्रावर से पहले फिर एक विकिट देंगे यह लाव लाइट ब बहुकूब बना रहा है मरवा देंगे जो चीप पर लगाएंगा मरवा ना देया जिनको एक तरफ मैंच में चलिए एक बार फिर से यहां पर बारवा और की पहली गेंद सीबी को कोई रट नहीं मिलेगा सीबी यहां पर है स्ट्राइक पर स्कोर हो चुका है सिस्ट नाइन यहां पर यहां पर गौट्सन की गट गेंद स्कुरिए बढ़ाएं बढ़ाना चाहें के जरूर जी यहां और हो चुका है सिक्ट्टनाइव लॉस फाइव विकेट बाजी जहां वह काफी अच्छी हो रही है गौट्सन की बारन दी है एक मेंड़न और भी डाला है यहां प पौक की जो हलत है वो इनकी गलती नहीं है अज सिंगल लिया इस गेंद पर इस सिंगल के साथ स्ट्राइक पर आते वे आर संजी आदव आर संजी आदव का अज बल्ले बाजी जी हो ठीक्टा चल रही है उननिस गेंद में ठारन मनाए है एक चौका एक शक्का लगा चुके यहादव को भी निब्टानी की कोशिश चल रही है मगर यहाँ पर कैच कोच चेक किया जा रहा है कि सही तरीके से यह कैच हुई है कि नहीं देखते हैं अभी यहाँ पर की कैच है की नहीं आज यह बोक्स उपर गिलिस के बल्लेवाद रखता है जल्दी में है कुछ स्कोर हो चुका है सत्तर अंपाँच रखतार लोक्स चार गेंद हो चुकी है और यहाँ पर गौशन की गेंद बाजी जह हो काफेशी चल रही है आज के स्मुकाबलह में आरे पर आज दोनों पर बुक्षट अराम से बिलकुल बीटी पर खेला है क्या बाई बटाओ बैठ आज और नीचे मिलेगा जरूर आपको नीचे मिलेगा मार्केट खुद लेके जारी नीचे अपने आपी देखते हैं कि इस तरीके से गेन चलता है एक बार फिर से आर संजी आदो को गेन गवर्शन की सिंगल लिया है स्ट्राइक पर आते वे आर यहां बरसी भी स्कोर हो चुका एक तर अन पांच विकेट नुकसान पर सिच्वेशन यही है कि दोनों बल्लेबाज कोशिश जरूर कर रहे हैं यहां पर दोनों की गती बढ़ाने की यह एक पार्टनरशिप जो है वो बिल्ड करने की कोशिश कर रहे है और सिच्वेशन में दिखा जाए तो दोनों बल्लेबाज बढ़ियां खेलते नदर आएंगे चलिए सामने मौजुद बहले बाद सीबी हैं गौट्सन के ओवर के अगली गेंज बार ओवर के आखरी गेंद है यह डाट गेंद है यह एक और डाट गेंद आती भी ओवर के आखरी गेंद पर 12 ओवर समापत हो चुके हैं 11 रन 5 विकेट नुकसान पर सूपर गीलीज का स्कूर भाई तो कहूंगा बीए 11 तरिची बैटिंग करने आए मार्ण के सब्सक्राइब लगा है क्या करूं बुक्सेट करूं लूग क्या मुझको मैं कुछ मत करूं बाई मैंने भी लगा सब्सक्राइब लगा लगे अगर प्रॉफिट आ तो निकाल लो कोई बात निमन मुखुशी मनाओ यहां सब्सक्राइब पहली इस बार संजेय आदव को स्ट्राइक लिए इस गेंट पर आर संजेय आदव ने और सिंगल के साथ स्ट्राइक पर सब्सक्राइब कर लो थोड़ा वेट करो बिल्कुल और नीचे नीचे आते हुए आते हुए और सीबी आर सीबी नाम है इनका और स्ट्राइक पे हैं मौजूद जिया रखता है आपको इस खेल के अंदर यहीं चल रही है कि दुनों बल्लेबास समहल के खेलना चाहते हैं ज सब्सक्राइब कर लो थोड़ा वेट करो बिल्कुल और नीचे नीचे तरफ भाग रहा है थोड़ा वेट ही कर लो भी क्या पता एक आदा विकेट देते हैं छोटे मिल जया है आर सीबी को आउट करो आर सीबी तो वैसी टूनमेंट से आउट रहती है आपने आप ही चलिए यहां से अब अगली के इन गंगा शिर्धर राजू की आर संजी यादव हैं स्ट्राइक पर एक और विकेट लेजिए जैसा कि मैंने कहा था कि यहां पर अगर आर संजी यादव को आउट कर दिये जाए तो मुश्किले काफी होंगे गंगा शिर्धर राजू नाम याद र नुकसान पर चैपोक्स सूपर गिलीज का स्कोर है और लिजिए बीए 11 तरिची आज फॉर्म में है बईया बीए 11 तरिची की टीम आज पूरी तरीके से फॉर्म में है और आर संजी यादव जह हैं वो कैच आउट होते हूं तेइस गेंदों में जी यां तेइस गेंदों म बाहर जाने का प्लान बना के बना दिया है बिलकुल भाई तो कहना हूं लगा है बाई चुप चाब से बैटरो खेल देखो इनिंग ब्रेक तक देखो खेल चल रहा है तो कि यहां पर विक्टे आ नहीं रहे और शेपोक सुपर के लिए जो है वो दे रहे आपक बीए लावन इतनी के अच्छी टीम होगे वाई इतना के ट्रसाइज हमने कर दिया था पिछले मैंच में शायद यहां पर लगता है कि खुश हो गया होंगे यहां पर आज शशीदे जियां एक घातक गेंद बाजित से हैं पाएंगे क्या यूश शशीदेव इनका नाम है शशीदेव वैसे बड़ा बल्यवाज हैं बायाहत के बल्यवाज हैं गंगा श्रिदर राजु के वरके अगली गेंद एक और डॉट गेंद यहां पर और स्कोर अभी विए थिए अत पर की अगली गेंद करने के लिए यहां पर यूश शशीदेव को सिंगल बटो रहा है स्ट्राइक पर आर गये है आर सीबी आसीवी जो हैं स्ट्राइक पर मौजूद हैं यहां पर और मुकाबले में जिए पक सुपर गिलीज की टीम बहुत जादा ही मुश्किलों में हैं अब नहीं जीतने वाली सी एसस भाई नियाक सुनियों भाई देखिए और ने चिला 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 कह देगा भी हम तुन जीती नहीं को भाई एसमपी पर पांसो लगा था लॉस कट नहीं किया सब गया फिर भी नहीं ना केक जाएगा अरुन भाई सांते से बैठोना आप कर कर लो अब कर लो अब कर लो और उन भाई हो गया प्रॉफिट के न चीए लंगा शृतरा जुकिए गेन एक बाफिट से बढ़िया गेन गेन बाजी अच्छी कर रहे हैं आखरी के इन पर सिंगल आता हुआ च्छे आ तेरा वर समाब तो चुके हैं यहां पर स्कॉर्स का स्क स्ट्राइक पर माजूद होंगे और अगर बात की जाए इस मुकाबले के सूर्तिहाल की यहां पर काफी बढ़िया जो है वो खेल देखनों मिल रहा है खासकर बीए लावन तरिची की टीम जबर्दस गेंद बाजी जो है वो कर रही है एक बार फिर से बढ़िया गेंद गं सिंगल बटो रहा है स्ट्राइक पर आते हैं शशीदेव शशीदेव और सीबी को कोशिश करने कि एक सो बीस का आकड़ा जो है वो कम से कम पार करें आज तो मज़ा आगया त्रीची पे हूँ छिक्स पॉइंट पर दखाया था पंद्रह सो का नो हजर मिलेगा बाई सामने मौझूद बलबाज शशीदेव के ओवर कि हांगली गेंट पर पर फिर से सिंगर लिया तीसरी एंद पर काफी तीजिकी की तरफ से खुश हो आज क्या तत्रिशी की टीम ने स्कुर हो चुका यहाँ कर दो किट के नुकसान पर तेरा देशनलों तीन गेंदे हो चुके हैं एक बार फिर से अगली गेंद गौर्शन की एक सिंगल और लेते हैं वैसी भी स्ट्राइक पर आते हुए शाशीदेव बीटी जियां आज बीए 11 तरिची की टीम ने टॉस जीत कर पहले गेंद बाजी करने का देखते हैं किस तरीके से रहता है यहां पर अगली गेंद एक बार फिर से इस सुबर में देखा जाए तो पांच गेंद होचुके हैं चार ना चुके है आगे वाली बाद जी आगे वाली बाद 15 में कितने बरन बनेंगे भाई गैद 12 में कितने बनाते हैं यह यहां से चिलिए अगली गैंद एख बाद फेर से हैए सीभी को एह गेंद ने इस गेंदे बची हैं जी यां 36 गेंदे बची हैं अब देखते हैं 36 गेंदों में कितने और बनते हैं अगर मान लिजिए पचास रन भी जोडते हैं तो 133 का स्कोर काफी अच्छा स्कोर हो सकता है यहां पर स्पिच के उपर क्या लग रहा है आपको कि आज बनेंगे क्या बनेंगे स्कोर यह देखना होगा चलिए देखने मिलेगा अभी तक तो यह पार्टनर्शिप ठीक चली है दसरंग की पार्टनर्शिप हो चुकी है शशिदेव और सीबी की बीच में और यहां से 36 गेंद पूर और विकेट्स जो है वो मिलते नजराएं चली है देखते हैं अगली गेंद इस बार सिंगल लिया है यहां पर जो है शशिदेव ने और स्ट्राइक पर आते हैं सीबी गंगा शिद्र राजु के स्पल का यह आखरी ओवर है तीन विकेट चटका चुके हैं 12 रन देकर हर जाएगा क्या देखना होगा अगली गेंद इस बार अगली गेंद इस बार सामने मौजूद बलेबाज यहां पर यहां से और स्ट्राइक पे अब आ चुके हैं यह उछैशिदेव खोर पिचासी रन thiyan चीज़ नुकसान पर 14.22 के बाद स्ट्राइक पर मादूद है यह श शिदेव सिंगल शिंगल गाड़ी जो है वह आगे बढ़ रही है चैपोग सूपर गीली जिए की चैपोग सूपर गीली जिए टीम कितने रन जोडती है यहां से यह देखना होगा है फिर से अगली गेंद सामने मौझूद बल्यबाज यहां पर और सीवी आर्टीबी को ये गेंद पर बड़ी आगेंद थी डॉट गेंद है कोई रहन ही मिलेगा इस गेंद पर गेंद बाजी गंगा शिर्दर राजु ने आज काफी बहतर तरीके से की है और श्यासी रंचे विकेट नुकसान पर आखरी दो गेंदे बची है इस ओवर के एक फिर ससीबी को ये गेंद सिंगल लिया यहां पर स्ट्राइक पर आए शचीदेव शचीदेव खेलेंगे आखर कि इस ओवर की क्या लगता है अब ट्रेडिंग अच्छा रहेगा और रोई जहां बाइट रेडिंग आपको करनी है तो आप कहीने के कल्यान बुक पर जॉइन कर सतने हैं टोटली एक्सचेंज है लॉसकोट बुक सट कर सतने हैं ट्रेड कर सतने तो लिंक है बोनस मिलेगा डिपोईट आप फोन पर पेटियम से बैंक ट्रांसफर सकते हैं और कहीं ने कहीं अगर देखा जाए तो विड्रॉल भी आपको 15-20 पर बैंक अकाउन कर दिया है उसने को क्लिक करके आइड करिएगा खेलिएगा और जीतिएगा यहां पर कल्यान बुक के और खेल जो है जिससे सब चल रहा है ऐसा लग रहा है कि सिच्वेशन जो है अंडर कंट्रोल है यहां पर शेपक सूपर गीलीज के लिए अगले पांच ओवर में चालीश हर भी जोड़ ले तक बहुत सकते हैं अब डेविट सन को बुढ़ाया गया है गेंद बाजी करने आए पर देखते हैं इन आखरी के पांच ओवर के अंदर कितने रन बनते नजर आते हैं चलिया देखते हैं क्या होता है इस मैच के सूर्थिहाल यहां पर अथिश्राज डेविट सन जी आगेंद बाजी करने देखना होगा किस तरीके से चलेगा यह खेल किस तरीके से बढ़ेगा यह खेल आगे और काफी लोग अपर से जुड़े में थैंक यू फर सपोर्टिंग है इस इस बार यहां पर डेविट सन के अबर की पहली गेंद सिंगल लिया इस गेंद पर इस सिंगल के साथ स्ट्रा गेंदों में अब कितने रन और चाहिए होंगे जिन उत्रिस गेंदों में कितने और मना सकती है यहां पर शूपर गिलीज की यह टीम यहां पर 88 रन 6 विकेंद नुकसान पर पंदातर सब्सक्राइब कर दिए चैनल को और जुड़ जाएगा हमार साथ इस मुकाबले में मु जो डेविट सन के ओवर की अगली गेंद यहां पर सामने है मौजूद जिया सामने मौजूद है यूशची देव अभी तक देखिए है गेंदबाजी में कोई ऐसा जल्वा दिखाया नहीं है गेंदबाजी जिस लाइन पर की गई है काफी बढ़िया रहा है और यहां पर म नहीं loud नहीं हैं वहले आइसे और मजब फिर से चल गएंडेकर चल रहे सामने मौजूद यूशेची देव यूश्यची देव सामने यहां पर फिर सशाट खेला स्ब्सक्राइब ने बात्रटों है स्बस्राइ इस ऐणिड कर रहे हैं और घीकर alm बाजी लगी है कि शायद हाँ गेंदभाज Prim 노 कर गेंदबाजी कर रहे हैं आप मिलकर गेंदभाजीर हो कर रहे हैं आपoug सूर्थिहाल यहाँ पर डेविट सन के ओवर कहली गेंग तीसरी गेंग इस बार नभेरन बन चुके हैं छे विकेट नुकसान पर पंदर दुशनलम दो गेंदे हो चुकी है अब यह पार्टनर्शिप जी है वो काफी बहतर जा रही है बहतर पनप रही है इस पार्टनर्शिप को तोड़ना होगा और बीए 11 को कम से कम स्कूर प्रकून होगा बीटी की बैटिंग ठीक है क्या बाई ठीक ठाक यह जानते ही हैं आपको बहले बाजी से फरनी पड़ता हूँ इन विन टुड़े बाई देखो कौन जीतेगा हकीम खान बाई कर नहाई सर गेम भाई जुड़ चुके हैं हमारे साथ इस पुकाबले में दो विकेट और आजाएगा यहां पर तुमझा आजाए बाई अलाउट करते चिपक सुपर गीली साथ बीए लाउन तेची टीम छे और सत्तरन मार के बैढ़े जाए राम से खतम करते मैं आज को देखते हैं क् एक बार फिर से यहां पर जो हैं आर सीबी जी हैं आर सीबी जी हैं वो स्ट्राइक मौझूद एक बार फिर से गैप में धकेला इस गेंद को जी हैं सीधा बले से खेला था गेंद बास के सरके ऊपर से और दोर दोरन मिल जाएंगे इस गेंद पर इस दोरन के साथ बड़ा प्रहार चाहेंग और की सिंगल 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 के साथ रन आ चुके यूश रूड़ा स्ट्राइक पर चुरांवे रेन च्विकेट नुकसान पर 15.5 गेंदूगा खेल हो चुका है समात बीटी बीए 11 तरिची की टीम आज गनदंवाजी अच्छे करतने जराई अच्छा स्कूर रहे Гांबाी यहां पर द्रशन के गारीज आपर सामने मह plot फिर दिन क्या करते वह रहिआ पर क्या करें भाई प्राइस नीचे जा रहा है अरुन भाई कहा तो था बुक सेट करके बैठ जाओ ना करो तो बैठ रहो रिस्क लो जिन्दिगी में नहीं पिछ लग रहा है फिक टाक लग रही है अब शशीदेव और सीबू बैटिंग खेल रहे हैं रण बन रहे हैं रहे हैं ना वह तो बल्लेवाजि ने गलती करी ज़्यादा तेज खेलने के चकर में चैंच वह फक्डवादी यहां और मुकाबले में जो है वह आगे के तर सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को एक बार फिर से यहां पर मौझूद स्कोर अभी भी पिचानवे रन यहां पर छे विकेट नुकसान पर एक बार फिर से गेन बाजी करने के लिए खे यही श्र conversion की अगेंद इस बार बड़ा श॓र्ट केला है चौका बटोर आहां पर यूश्चिदेव ने काफी देर के बाद एक बड़ा शौर्ट आता हु स्कोर पहुसता हुआ निनयानुवे रन छे विकेट नुकसान पर जियां 16-16 एक हो चुकी है आखरी की 23 गेंदे बची है जी आखरी की 23 गेंदे जो है वो बची हुई है यहां पर अब देखते हैं आखरी के 23 गेंदों के अंदर कितने रनों और जोड़ेंगे दोनों बलेबाद शायद अगर 40 रन जोड़ें तो इसे 40 रन का स्कूर एक अच्छा खासकर बीए 11 तरिची के लिए जी यहां बीए 11 तरिची के लिए अच्छा स्कूर यहां से रह सकता है इस मुकाबले में बाकि अब डिपेंड करता है किस तरीके से खेलेंगे यहां पर चलिए स्ट्राइक पर मौझूद बलेबाद यहां पर यू शाशीदेव को यह अब और बना देंगे तो बना सकते हैं चेस कर सकते हैं बस कोलाप्स ना करेंगे कोलाप्स बोजल्दी करते हैं और बैटिंग और अगर सही रखा तो मुकाबले में मजा आ जाएगा आपको आज आ जाएगा भाई आपने लॉस कट किया क्या बिलकुल नहीं कि आरून बैठा हूं मैं तो सिंगल हैं ले बैठा हूं वेट कर रहा हूं देख रहा हूं आज क्या सोच रहेगी आज मार्केटि सबको भरोसा नहीं है ब्लेबाजी मुझे तो मुझे भरोसा नहीं है मगर मैंने का चलो ले लुड़िस क्या हूं लेके शुनन के वर के लिए स्ट्राइक पर एक और बार बढ़िया गेंड डॉट गेंड यहां पर कोई रण नहीं मिलेगा ओवर कि चार गेंदी हो चुके ह चंडह चुके हैं चल रहा है क्या लगता है आपको क्या हैं लगता है आपको यहां से कितने रन और जुड़ेंगे अब्सक्राइब खेलेगे गेंद को खेला है हभामें यहां पर गेंद जाती सीधा बान्डरी की तरफ और यहां पर न मिलता हुए जी आ came पर शॉट खेला जरूरत काफी तेज मगर हवा में जाधर रही है गेंद और एक दो रन बटो रहे हैं इस गेंद पर इस दो रन के साथ स्कूर पहुसता हुए इसा लगा कि बड़ा शॉट खेल दिया है कि बाउंडरी मिलेगी मगर यहां पर बाउंडरी मिली नहीं और ओवर्थ्रो जी यहां ओवर्थ्रो का एक रन और जुड़ता हुआ फिल्डर भी करता है इंजरी हुई है लेटे वे जमीन पर के शुरन की स्लोर वन गेंद थी उस पर बड़ा शॉट खेलने गए टॉपस बल्ले के बिचो भी जरूर लगी एक और डीप मिट विकिट दिशा में फिल्टर के हाथ से कैच छूटा कैच छूटा भी और फिल्टर रेगेंद क शे विकिट नुकसान पर सुरत शुलाव पांच गेंदे हो चुकी है शाइद ये कैच पकड़ना चीए था सर जीटी बीटी जैसे पास बैटिंग है क्या भाई बीटी की बास पैटिंग तो है सौरप सिंग भाई डिपेंड करो कि फायर करें यहां पर यह तो भाया नहीं ह हुआ तो बीटी की टीम बीए लावर की टीम फिर फच जाएगी चलिए यहां पर इंजरी है देखते हैं कौन से बल्ले बाग क्या जफर जमाल है यहां पर इंजरी हुई है पैर में या फिर गेंद बास है यह देखना होगा यहां पर यहां पर बल्ले बास है तो बहुत बन चुके हैं आप च्छे बिकेट के नुक्सान पर सुरत शनों पांच गेंदे हो चुकी है तांग जो है तांग में काफी जदा तेज चूट जो है वो लगी है इसलिए बाई प्लेयर को बाहर ले जाए जा रहा है ग्राउंड से बाहर ले जा रहा है चलने बहुत दिक्कत ह रही है यहां पर फिल्टर को और गेम जो है रूख चुका है जीए गेम जो है रुक काफी जाता होका चलने विफ्सन दिक्कत हो रही है इसलिए श्रचर्चर में लेट के फ़ड़ा बाहर ले जाए जाए जाएगा उनको यहां से इस साही नहीं है ब्लेयर जहां वो रहे है अब क्या शिचिशन रहेगी चलिए एक बार फिर से गिंदबाजी जो है वो स्टार्ट होते ही के इश्वरन की एवर केगली गेन इस बार सिंगल लिया यहाँ पर सीबी ने इस सिंगल के साथ ओवर की समाफ्ती होती वी 17 ओवर समाफ्त हो चुके है 105 रन 6 विकिट नुसान पर अच्छे आपक सूपर गीली का स्कोर है इनको तो मार जाने दो एक वार करें यार प्लेयर है अच्छा खेल रहे हैं खेल ले दीजिए आरुन भाई कैसी बाते करते हैं आप सुर्जोद भाई कह रहा है बाई कौन कह रहा है बाई मार्केट तो गहरा है बीटी के चांसे कौन आएगा यहां पर यहां पर इसामने मौजूद है बहले बाई लौसर और सिबी को अगळी केन रार सिलम बंसन की आर्स लिमदसन आ चुके जो जिसगोई कि बाउट गहा स count है इस बाई में कितने और चाहिए कितने रन और बना पाएंगें पर बल्लेवाजी में पार्टनर्शिप के अगर बात की जाए तो देखिएगा भी 27 गिने 32 रंग की पार्टनर्शिप जो है बन गई थी बड़ लगना था शाथ कॉलापस हो जाएगी स्ट्राइक पर आते हैं यू शशीदेव और यहां से यू शशीदेव कोशिश करेंगे बड़े बड़े शॉर्स लगाएं और 17 गेंदेव अची है देखते हैं सब्सक्राइब यहां यहां पर चैपक्स उपर गिलीज के खाते में 107 रंचे विकेट उनुसान पर 17 गेंदेव बची हैं और रंस जहां वो देर हैं गेंदबाज ही रंस दे रहे हैं आप थोड़ा सा सयम के साथ अगर खेलेंगे शायद मौका मिलेगा चलिए एक बार फिर से आर्सलिंबर्शन ओवर की दूसरी गेंद लेकर चलते हुए स्ट्राइक पर मौजूद बलेबाज यहां पर यूश शिदेव इस बार ओवर की अच्छी सटीक लाइन पर यह गेंद थी और इसी लिए मिस्स कर गए पूर तरीके से इस गेंद को स्कोर के अगर बात की जाए तो एक तो साथ रन मन चुके हैं छे विकेट नुकसान पर सतर तरशन दो गेंद हो चुके हैं यूश शिदेव चोदा गेंद में चोदर में र आगर लसो चुका की दो लगातार बढ़ी आगेंदे शाम सिनह पमार भाज यूपिए की नो तयारी नो तयारी दुनिया जिसको तैयारी करने चुछ तो कर लेता है और सुन यहीं कर पाँए को तो एक बार जाहीं बस एक बढ़ा ओर चाहिए नहीं यह लग्हारी कर अपिर पर दोरन मिलेंगे इस गेंद पर इस दोरन के साथ स्ट्राइक पर यू शाशीदेव ही मौजूद है तो इस ओवर में आते वे चार अंजी है कदमों का इस्तमार के कवर दिशा में खेला जरूर था पर फिल्टर मौजूद थे वहां पर डाइव लगा कर फिल्टर गेंद को रोका है और दोरन आते वे इस गेंद पर चार गेंदे हो गई है इस ओवर के और चाहिर रन आए इस ओवर से स्कोर हो चुका है 109 रंचे विकेट नुकसान पर 17-11 चार गेंदों का खेल हो चुका है समाप यू शाशीदेव यू शाशीदेव मौजूद है एक बार फिर से आर स्लिम बर्सन के ओवर के अगली गेंद ओवर की पाँच वी गेंद है यू शाशीदेव हैं स्ट्राइक पर क्या बड़ा शॉर्ट जी नहीं एक और डॉट गेंद आती वी बढ़िया गेंद बाजी आज आरसलिम बर्सन की डेथ ओवर में इस प्रकार की गेंद बाजी आज कर रहे हैं इससे पहले मैचिस में आसी गेंद बाजी देखने हों मिले नहीं है स्लोर वन गेंदे भी कर रहे हैं और पूरी तरीके से हावी है बलेबास के उपर तो चार नाए हावी तक पांच गेंदों के अंदर आखरी गेंदे बची है आखरी गेंद बची है इस over की क्या लगता है आपको क्या लगता है आपको यहां से यूष शिदेव कुछ कमाल करेंगे बड़ा शोट लगाएंगे या फिर अर्सलिम बर्सन आखरी गेंद को भी डॉट करवाएंगे आप एक बार फिर से सिंगल लिया है इस गेंद पर सिंगल के साथ ओवर के समाफ्ती होती वी 18 ओवर जियां 18 ओवर समाफ्त हो चुके हैं 110 रन 6 विकेट नुकसान पर सब्सक्राइब कर दिये चैनल को और जुड़ते रहिए हमार साथ इस मुकाबले के अंदर 110 रन 6 विकेट के नुकसान पर 18 ओवर जो हैं वो समाफ्त हो चुके हैं यूश शिदेव स्ट्राइक मौजूद और यहां से बारा गेंदों में ताबर तोड जियां ताबर तोड बले बाजी जो है वो कर पाएंगे यह देखना होगा चलिए यहां से अब यूश शिदेव कोशिश करेंगे तो इसा रनु यहां पर अब गेंदबाजी करने के लिए गेंदबाज आते हुए यहां पर गेंदबाज का नाम है अब यहां पर डैविट्सन डैविट्सन की शॉट अफ लेंद गेंद इस बार इंसर डेज लगा है एक रन मिलता हुआ इस गेंद पर स्कोर पहुसता हुआ एक सो ग्यार यहां से अब आर सी बी जहां वह मौजूद है और कोशिश ही करेंगे कदब बारा शोट लगाएं गयारा गेंदों में को नमनाएगा बारा रन या बीस रन बनने हैं लास्ट दोगर में ओके मैं जी-पी-एस की तयारी कर रहा है मैं जिसके तयारी कर रहा हूं मैं तयार हूं सचीज के लिये भी ठीज्य कर लिया तो मेरी वह निकल लेंगा जोड़ दीजिए घृत करना वह करे लेंगा ने अदर लाए थे राउंड दस्ट कर गये थे क्या रविवीवू लेना अगर review बचा है तो कहीं ने कहीं review लेना चाहेंगे इस gain के लिए क्योंकि gain बिलकुल यॉरकर थी और आगे रखी थी review लिया गया क्या यहां पर एक और wicket मिलता हुआ कि एक और विकेट मिलेगा, Amparar ने फैसला दिया है, Amparar ने फैसला दिया है यहाँ पर, यहाँ पर कफ्तार ने, गंगा शिर्दर राजू ने कहीं ने कहीं, यहाँ पर रिविईू लिया है, अब देखते हैं, दो गिदि हो गई हैं, सोर के बड़ा गेंदबाजी जी यहाँ हैसा थोड़ा से लगा जया । am गड़ीर हो यह यहां वें यहां में के बाहर ना हो यह देखना होगा लाइक करिए गाथ चैनल को तो यहां पर बल्ला लगे हम पढल नहीं करेंगा जीद से wraps चखर आप तो यहां पर निखिएगा आप बल्र ला इइन वॉल्व नहीं है बस आप देखना होगा की 고 आन पक्रपेंब कि बाहर यहां की लाइन में इंपक्ट हैएं और हैं में तो ह 카्र क्यानिंगि सिंगल मिलेगा चपक सुपर गिलीज को एक सुबारान बन चुके हैं चेविकेट नुक्सान पर यू शशीदेव हैं स्ट्राइक पर अठारा दसनला दो गेंद हो चुका है सम्माप्त अमपार ने कहा कि विया रिविव गवाना पड़ेगा बाउंडरिस अभी आ नहीं रही ह तो कोशिश दोनों बल्ले बास कर रहें गिरन बनाए जरूर चलिए एक बार फिर से अगली गेंद इस बार सामने माजूद बल्लेबास यहां पर फुल टॉस यह गेंद सीदे बला सकेल दिया गेंद को गेंद जा लिया है फिल्डर के दिक्षा में लोगव की दिशा में फ पाउंडरी है कि नहीं यहां पर जरूर करेंगे कि दो रन तो दॉड़ लिए कर दो और जूड़ते हैं खाते में तो यहां पर देखना होगा चलिए फिर से बचा लिया यहां पर लिए यहां पर दो नहीं तीन होंगे ओवर्थ्रो का भी एक रन दॉल लिए यह तीन रन मिलते हैं इस गेंद पर इस तीन रन के साथ स्कोर पहुसता हुआ एक सो सतरा रन चे विकेड नुकसान पर सात रन आचुके हैं इस ओवर में और डैविडसन उननिसवा ओवर कर रहे हैं अभी तक देखा जाए तो चार गें यह तो यहां पर आर सीबी स्ट्राइक पर आते हैं आर सीबी को अगली गेंद इस बार बड़ी आगेंद यहां पर हलका सा लोफुल टॉस कलाईओं को सारे खेल दिया इसको स्कोर एलएक बाउंडरी के बाहर शारन के लिए एक और चोका आता हुआ सीबी के बले से स्कोर पहुसता हुआ 121 रंचे विकेट के नुकसान पर 18.5 गेंदों के बाद जीए 18.5 गेंदे हो चुकी है और लीजिए इस ओवर में 11 रंण आते है जो एक बड़ा धून रही थी कहीं ने कहीं चैपक सूपर गीलीज की टीम और यहां पर एक बड़ा स्क स्काइब कर दीजिएगा और जुर जाइएगा हमार साथ इस मुकाबले में सामने मौजूद बलेबाज यहां पर जो है यहां पर सीबी सीबी को यह गेंद बार शॉर्ट रंड में दिशा में खेल कर एक रंड जो है तो 19 समाप्त हो चुके हैं 122 रंचे विकेट किनुकसान पर शेपाउक्स उपर गीलीज का स्कोर है इस ट्राइक पर होंगे और सीबी और देखते हैं के इंद बाजी कौन करेगा जी आखरी ओवर और स्लिम बर्सन को यह करना चाहिए 49 गयतम उनचास रंग यह पार्टनर्शिप हो गई है और इस पार्टनर्शिप ने कहीं ने कही पर गीलीज की कुछ रहन तो है और फाइट करने के लिए अब देखते हैं आखरी और स्लिम बर्सन कोई करना चाहिए कि गेंद बाजी जहां स्लिम बर्सन ने काफी अच्छी करी है और अब देखते हैं क्या करेंगे यहां से किस तरीकी गेंद बाजी रहेगी रगुपती स्लिम बर्सन का बीवी आखरी और बच्चा हुआ अच्छे गेंद बची हैं तीनों चौदर रन दिये कोई विकेट नहीं निकाला स्लिम बर्सन ने मगर गेंद बाजी जहां वो काफी अच्छी करेंगे एक सो तीस बनाएंगे यह थेको बाई सीबी जो कि 25 गेदव है 27 रन बना चुके हैं एक बार फिर से स्लिम बर्सन के वर की पहली गेंस सामने माउजुद बल्लेवाज आर सीबी अब हमें खेला इस शौट को क्या लगता है क्या लगता है हां से बड़ा शौट होगा हमें खेला इस शौट को गैप में यह गेंद दो रन फिर मिल जाएंगे इस दो रन से साथ 124 रन बन जाएंगे जियां बड़ा शौट खेला था फिल्टर ने फिल्टर के बिल्कुल आगे यह गेंद गिरी और दो रन दोड़ने में कोई गलती नहीं करी अभी पांच गेंदे बची है इस ओवर की कोशिश यही है कि रन बाज आर सीबी आर सीबी को अगली गेंज सिंगल लिया है सिंगल लिया है यहाँ पर फिर से शशीदेव आ जाएंगे स्ट्राइक पर 125 रन बन चुके हैं छे विकेट के नुकसान पर 19.2 गेंदे जी हां 19.2 गेंदों का खेल हो चुका है सम्मा आप स्ट्राइक पर क्या लग रहा है क्या लग रहा है कि आज कुछ बड़े बड़े शॉट्स यहां पर लगाएंगे 125 रन बन चुके हैं एक बार फिर से अगली गेंद और स्लिम बरसन के ऊवर की यूश शीदेव हैं स्ट्राइक पर हवा में खेला यह शॉट को क्या इस बार बाउंडरी के प बाउंडरी क्रॉस नहीं हो रही है और दो दोरन दोड रहे हैं बल्लेबाजों के बीच रनिंग बिट्वीन काफी बहतर है और रन जो हो बना रहे हैं स्कोर हो चुका है अब 127 रन 6 विकेट नुकसान पर 19.3 गेदे हो चुकी है अब अगली गेद देखते हैं आर्सलिम बर्सन किस तरीके से करते हैं अभी तक तो छीक ओवर गया है पांच रन आ चुके हैं आकरी के तीन गेदों में चाहेंगे कि रनों को रोका जाए एक बार फिर से आर्सलिम बर्सन यह गेंध ही बल्ले का बहारी किनार जरूर लगा वहां पर अगल थर्ट मेर्म फील्टर मौचूद था एक एन मिलेगा इस गेंध पर जींद कितल नंक्षा नेश्वा स्लिम बर्शन के एक और डॉडड गेंट जी यहां अक्र यहां पर सिंगल मिलेगा सिंगल मिलेगा इस गेंद पर तो आखरी गेंद बची एक सो नत्य सरुन बन चुके हैं और बल्लेबाजी आज कुछ उस तरीके कि हो इनहीं है चेह पॉक्स उपर गिलीज की जिस तरीके की म अब क्या लगता है आपको आखरी गेंद पर क्या होगा हम तो CSG को लोटा बैटी में कहां दम था कस्ती वहीं जूरी दभी जहाँ पानी कम दबाई सुरब सिंग बाई ऐसी चलेगा देखे जो पिस सही है बलेवाज चले आखरी गेंद बची हुई है इस आखरी गेंद को खेले तैयार है यूश शशीदेव को ये गेंद सामने मौजूद बलेवाज यूश शशीदेव स्लि यहाँ पर आउट कर दिया, ऐसा लग रहा है, आउट कर दिया, यहां पर विकेट कीपर ने दोड कर आर सी बी को सिंगल लेने गए थे, मगर वहाँ पर आउट कर दिया, रणाय रूट होते वह आर सी भी, 28 गेंद मुना एक 38 नहीं आपर और विकेट गिरता हुआ, विकेट और समापत हो चुक हैं, 137 गिकर नक्सान पर स्कोर हो चुक है, शेपउस उपर गिलीज़ का अब बीए 11 तरिची की टीम को बीए 11 तरिची की टीम को 130 रन चाहिए जीतने के लिए यहां पर इसमुकाबले को चैपउस उपर गिलीज़ की टीम इस रन को डिफेंड कर पाएगी या फिर बीए इलाउन तरिची टीम इस मुकाबले में जीत दर्ज कर पाएगी ये देखना होगा चोटा सा ब्रेक लेंगे अब ब्रेक के बाद जुड़ेंगे दूसरी पारी में बताएंगे दूसरी पारी का सूर्तिहाल उससे पहले लाइक करिएगा सबस्क्राइब कर ये चैनल को और यहां से टार्गेट मिल चुका है अब बीए इलाउन तरिची की टीम को एक सो तीस रन का जो की बनाने एक सो बीस गेंदों में तो आज बल्लेबाजी जो है उस तरीके से हुई नहीं चेपक सूपर गीलीज के एक सून अतिस रन तरीक हमार साथ लाइव हिंदी कमेंचरी में फ्रिकेट लाइव हिंदी के साथ अत्रिके से जोपो पारी जो पारी के साथ जोपो लाइव सो ऑारी के साथ जोब राइव और जो चे जोपो एक से तो बीए झाल आज राइव हिंदी के साथ कर ऋट सूजात dogs . कर दो जो सकतर का समन सूजाज 딱 कर दो सेय। raa-ुण झाल शाल में याम कर दो कि दो कि लो एप अजया कि लुजब और में लोड़़् जाजकिन अजया कि खाल शाय खाल झाल झाल झाल, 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 झाल झाल, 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 झा झाल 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 झाल